गुड मॉर्निंग गाइज अवाज आ रही है आप लोगों को मेरी मैं भी देख लेती हूँ एक बार फटा फट बता दीजिए वेरी गुड मॉर्निंग तो अल अफ यू अच्छा बच्चा यूवराज, ममता, सुनील वेरी गुड मॉर्निंग तो अल अफ यू आज हम एंशियंट हिस्ट्री क्लास की शुरुवात करने जा रहे हैं एंशियंट हिस्ट्री पे मैं लगभग तीन से चार क्लास लेकिया हूँगी दो-दो-धाय-धाय घंटे की उसमें हमारे जो मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक्स है जहां से कोशन बनते हैं वो कवर हो जाएंगे लेकिन आज कल मैं पहले ही बता दूँ होता है कि डिस्क्लेमर में पहले ही देतू हूँ आज कल यूपिएस्सी क्या कर रहा है जो भी आईएस मतलब जितनी भी परिक्षाय लेता है यूपिएस्सी चाहें एसीडियेस्सी एसीएपिएस है या आईएस है वहां पर एंशियंट वे ना बहुत ही जादा टिपिकल कोशन पूछन पूछने लगा है मतलब एक दम होता है न इतिहास की गहराई के अंदर से खोद के कोशन निकालेंगे हम वो वाली बात होती है कि दम है तो करके दिखाओ तो वो पूछन तो फिर भई एक आध कोशन को ये सोचके नहीं चलना है कि अरे अब ये वाले कोशन पूछेगा तो उसके लिए हम जो है इतनी मोटी मोटी 3-4 किताबे पढ़ेंगे 4 question के लिए ये smartness नहीं है कोई बात नहीं पूछने दो हम जो core area है उसको complete करके चलेंगे वहाँ से जो question आएगा वो गलत नहीं होना चाहिए मेरी बात समझे very good morning to all of you soundy को हो रहा है ओके ओके मैं एक बार सुनके देखो क्या हो गया यार मेरे पास setting भी नहीं है मैं किसे ठीक करवा हूँ आपको पता है न टेकनीक थोड़ी बहुत आप लोगों से ही सीखी है मैंने एक मिनिट रुक जो एक मिनिट गाईज वह से करते हैं अवाज आ रही है आपको मेरी अगर ऐसे करके देखा मतलब ऐसे ही मैंने कुछ क्लिक किया है अब ठीक आरी है अब ठीक आरी है यह न एक हरियान हरियान मेरे कहावाट चलती है अगर कोई हरियान का बच्चा मुझे सुनरा होगा अंद देगा तीर भी टोड़े में मतलब यह आपको नहीं समझ में आएगा यूपी भिहार वालो को आपको समझ में नहीं आएगा मतलब यह होता है तुक्का मुझे कुछ नहीं आता है टेकनीक में आपको भी पता है मुझे सिर्फ पढ़ाना आता है टेक्निकल मामले में मैं बहुत ही जादा बुरी हूँ, बहुत ही जादा, और वो तक तुक्के से कहीं बार चीज़े क्लियर हो जाती है, तो ठीक है, बीच में अगर कुछ हो तो मुझे बता दे न, बस लग गया तुक्का, तो दोस्तो हम सब की अकैडमी, ललीता दहिया अकै कुछ प्रियू का अवर्भभ है, MA तुक्तिकल साइएंस और इंटर्नेश्टनल रिलेशनस में किया है, उजी सीनेट भी पोलिटिकल साइएंस और इंटर्नेश्टनल रिलेशनस पीसे मैं ने दाए है, मेरा वेकल्पिक विश्य हमेशा ही हृँ, इतिहास क्यों पढ़ा रह पीडियेफ सब आपको इसी टेलिग्राम ग्रूप पे मिलेंगे मेरा इंस्टेग्राम मेरा फेस्बुक पेज आप जुड सकते हैं दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजे जितना शेयर कर सकते हैं सेशन को फटा फट जितने भी बच्चे मुझसे जुडे हुए अभी फटा फ सब्यता मैं कुछ टोपिक करवा चुकी थी लेकिन मुझे लगा एक फास्ट रिवीजन जो पुराने बच्चे कुछ एक पुराने बच्चे हैं उनका भी हो जाएगा और नए बच्चों का भी एक तरीके से रिवीजन हो जाएगा यह बहुत इंपोर्टन टोपिक्स हैं ज संस्कृति अर्थ व्यवस्था धर्म और विज्ञान ABCD बहुत बढ़िया आरती अंजली सिंपी निशा अजय दीपक रंजेश गलत हो गया कोई बात नहीं दोस्तों ऐसे कोशिन में ना हमें सोचना है यह बोल रहा है सोसाइटी की बात कर रहा है बच्चे मानव समाज जो ह आपका खान पान आपकी वेश भूशा आपकी परमपराएं ठीक है तो पूरी सोसाइटी डिपेंडेंट एक तरीके से आश्रित होती है कल्चर पे धर्म तो फिर बाद में आएगा इस चीज को समझी आप यदि धर्म ध्यान लटना कहीं बच्चों को लगेगा धर्म मानव समाज विलक्षण है मुख्यत है आश्रित यदि धर्म पे हो जाएगा तो एक बाद बताईए ये जो हम भारत में रहते हैं एक ही जगे पे अलग-अलग धर्मों के लोग बड़े प्यार से जो हम रहते हैं अगर धर्म को हम प्रबल मान लेंगे तो एक व्यक्ति कहेगा ये धर्म दूसरा व्यक्ति कहेगा ये धर्म तो लोगों का जो सोसाइटी है समाज की जो अवधारना है वो उतनी थक्रिया हम कहेंगे सहनशीर तरीके से नहीं रह पाए यदि धर्म को ही हम प्रमुक्तत्व मान लेंगे कल्चर को हम प्रमुक्तत्व मानते हैं इस एक एक लगाते हैं बिंदी नहीं लगाते लेकिन आप बिहार की सोसाइटी देखेंगे पूरवी यूपी की सोसाइटी देखेंगे तो वहाँ पे आपको जो मुस्लिम महिलाएं हैं वो भी सिंदूर लगाती हुई दिखेंगी बिंदी लगाती हुई दिखेंगी ये किसका प्रभ सब्भ्यता से संबंद है सुमेरियन सिंधु घाटी वैदिक मैसोपोटामिया बहुत इजी कोशिन है मतलब फटा फट बता दू हडपक किस सब्भ्यता से संबंदित है वेरी गुड दीपक आरती, रंजेश, इशा, अच्छा बच्चा, महेंद्र बहुत बढ़िया याद रखेगा इसमें टाइमी नहीं लगाना है हडपा सब्भ्यता सिंदु घाटी सब्भ्यता एक ही बात है याद रखेगा ये जो सिंदु घाटी की सब्भ्यता है इसे हडपा सब्भ्यता क्यों क है वो सबसे पहले हुई थी इसलिए सिंदु घाटी सभ्यता को हम अडपा सभ्यता भी कहते हैं याद रखेगा जैसे सिंदु घाटी सभ्यता संबंधित है यह सीधे माहियाशुअंतिमा, प्रदीप, लवकुमार, नुरूल, आरती वेरी गूर याद रखेगा आध्य एतिहासि क्सिंदु घाटी सभ्यता Сंबंधित है आध्य एतिहासि क्या है आध्य एतिहासिक होता है कि भाई लीपी तो है लेकिन लीपी को पढ़ा नहीं गया है यानि आपने जो लीपी लिखी उसको पढ़ा नहीं गया है यही है आद्धे इतिहास याद रखेगा जो सिंधू सभ्यता है वो आद्धे इतिहासिक सभ्यता है क्योंकि सिंधू सभ्यता की आपने देखा होगा चित्रात्मक लीपियां है यां नी लीपी है लेकिन उसք पढ़ा नहीं गया है जैसे ये बताएं ये सिंदु घाटि की सभीता गैर आरिया थि क्यों नगरिय सभीता है इनकी अपनी लीपी थी इसकी जो अर्थ वश्था खेती हर अर्थ वश्था थी इसका विस्तार नदी घाटी तक था, गैर आरिय सभ्यता क्यों थी? बहुत बढ़िया? बहुत ही बढ़िया, यहाँ पर कई बच्चे बी क्यों कर रहे हैं, मुझे नहीं पता, लीपी से गैर आरिय नहीं हो जाती बच्चे लीपी तो आगी चल की हम आरिय, आरिय सभ्यता में भी तो लीपी आ जाएगी न, याद रखना, नगरिय थी बेसिक डिफ्रेंस है आरिय सभ्यता और वैदिक सभ्यता आप कह सकते हो वैदिक और सिंदु घाटी की सभ्यता में जो सबसे बड़ा डिफ्रेंस है वो है ये नगरिय सभ्यता है और वो ग्रामीन सभ्यता थी ये बड़ा डिफ्रेंस है याद रखेगा इससे सिंदु घाटी क सबने पढ़ा हुआ होगा बड़े बड़े नगर मिलते हैं उद्योगिक विकास मिलता है बंदरगाह मिलते हैं ठीक है अलग-अलग धातों के सक्षे मिलते हैं अलग-अलग देशों की मोहरे यहां पे मिलती है भारत जो भाडपा सभ्यता की मोहरे एक तरीके से हम देखते हैं दूसरी सभ्यताओं में मिलती है तो इससे क्या अभी प्राय निकलता है कि भई व्यापार अपने चरम लेवल पे था ठीक है या फिर हम देखेंगे कि जो नगर से वो विक्सित थे नगरों का पूरा विक्सित पैटर्न मिलता है जो कोर्च सड़के हैं नालियां हैं धकी हुई है तो पूरी व्यवस्ता तो नगर ये सभ्यता थी जो की गेर आरिया से अलग है जैसे बतायें जिसे बताईए सिंदू घाटी सभ्यता को आरियू से पूर्वर रखे जाने का महत्वपूर का रख क्या है बहुत अच्छा कोशन है आफिर सिंदू घाटी सभ्यता को हमने आरियों से पहले क्यों रखा आपको पता है लगबग 2300 क्यास पास से 1650-1750 इस्विपूर हम सिंदू सभ्यता परिपक्व सिंदू सभ्यता मानते हैं और वैदिक और उत्तर वैदिक हम देखते हैं कि 1500 से 1000 और 1000 से लगबग 620 पूर क्यास पास हम देखते हैं वैदिक और उत्तर वैदिक तो आखिर हमने क्यों सिंदू घाटी की सभ्यता को पहले रखा सिंदू घाटी की सभ्यता को पहले रखा और आरियों को बाद में रखा लीपी नगर्नियोजन तांबा मृद्भांट यहां पे कई कई बच्चे गलत कर रहे हैं कई बच्चे बोल रहे हैं नगर्नियोजन अभी मैं पूछती हूँ आप लोगों से वेरी गुड मनीश कोई और हेतल बहुत बढ़िया रंजीत प्रताप राव बहुत बढ़िया बच्चे प्रीती सिंग यूपीसी बहुत बढ़िया महेंद् अर्थवस्था का विकास होगा सबसे पहले ग्रामीन अर्थवस्था का विकास होगा भई खेती का विकास होगा पशुपालन का विकास होगा जब खेती अधिशेश होने लग जाएगा कि खेती आदमी क्या कर रहा है अधिशेश आदमी क्या कर रहा है कि खेती से उसका पढ़ा रही हूं और मेरे को खेती करनी होती कि बही अब क्लास के बाद गेहू भी काटने हैं और जो है उसको पिसवाना भी है फिर रोटी भी बनानी है और वो खानी भी है तो मैं क्या पढ़ा पाती यानि जब ससल अधिशेश होता है तब इंसान सोचता है दूसरे उद्यो आरिये सभ्यता पहले आएगी क्यों क्योंकि आरिये सभ्यता ग्रामीन है सिंदू सभ्यता शहरी है यदि हम नगर नियोजन के आधार पे रखेंगे तो याद रखना पहले आरिये सभ्यता आएगी उसके बाद सिंदू क्यों क्योंकि पहले ग्राम विक्सित होते हैं और बा चीन भारत पढ़ते हो तो मृदभांडों के आधार पे काल लानुक्रम decided किया गया है दोस्तों जैसे लाल और काले मृदभांड सिंदू सभ्यता से related हैं तो जहां पे भी लाल और काले मृदभांड आ गई इसका मतलब भई ये जो है चित्रित धूसर मृदभांड जो की वैदिक सभ्यता की विशेष्टा है यानि एक काले और लाल मृदभांड पहले के हैं मेरी बास समझे एक बार एक बार समझब दे दो अगर अर्च्ववस्था के आधार पे हम किसी भी सुसाइटी को रखेंगे तो पहले ग्रामीन सभ्यता आएगी फिर शहरी आएगी अंडस्टूड सी बात लेकिन मृदभांडों के आधार पे वरगी करण किया है कि जो लाल और काले मृदभांड पहले आएंगे चित्रित धूसर मृदभांड बाद में आएगे ठीक है बहुत बड़ी अंसर हो जाएगा मृदभांड नगर नियोजन मत कर देना भूल के भी और यहां कोवन सेंस लगानी है कोई भी सोसाइटी उठा के देख लो एक क्रम चलता है सोसाइटी का प्रात्मिक छेतर दूतिया छेतर जब दूसरा छेतर डेवलप हो जाता है तो फिर तृतिया छेतर की तरफ आते हैं ठीक है ध्यान दब यह पताईए सिंदु घाटी की सभ्यता वैदिक सभ्यता से भिन ह है जी इसके पास विक्सी शेहरी स्विधाएं है इसलिए इसके पास चित्र लेख ही अलिपी है इसलिए इसके पास लोहे और रक्षा शास्त्रों के ज्यान का अभाव था उपर यूप्त सभी A, B, C, D अभी आएंगे अखिलेश, कोपर वगेरा पर आएंगे बच्चे, वेरी गुड मनीशा, गोरव, KGF, रानी, आरती, सुरुची, संस्कृती, बहुत बढ़िया आंकित, महेंद, रंजेश, साक्षी, वेरी गुड पंकज, याद रखना तीनो सही है, अंसर हो जाएगा D, हम इसलिए भी भिन है, अगली बात याद रखेगा दोस्तो, हडपा सभ्यता का जब आप देखोगे, तो लोहे के ज्यान का अभाव दिखता है, यहाँ पर हमें बहुत सारी धात्में दिखेंगी, याद रख लेना धात्मों को, कोशिन बनता है सीधा, तामबा दिखेगा, का लोहे के प्रमान मिलते हैं, अंतर जी खेडा, ठीक है, लोहे के प्रमान मिलते हैं, ध्यान रखेगा कहां पर वैदिक सभ्यता में, लेकिन सिंदू सभ्यता में लोहे का अभाव मिलता है, बाकी चार धात्में आपको याद रखनी है, तामबा, कांसा, कांसा और तामबा तो लोहा नहीं मिलेगा, बिल्कुल सही बाद है, ये बताएं हडपपा संस्कृती की जानकारी का प्रमुक स्तुरोद क्या है, शिला लेख है, पक्की मिट्वी की महरों पर अंकित लेख है, पुरा तात्विक खुदाई है, उपर युक्त सبही, बताओ फटा-फट, घडपा संस बच्चे D कर रहे हैं देखो कई बच्चे D कर रहे हैं जैसे प्रीति है इशा नहीं बच्चे D क्यों नहीं होगा देखो अभी मैंने आप लोगों को बताया हर चीज को ना correlate किया कीजिए जैसे अभी बताया कि लीपी तो है लेकिन ये लीपी पढ़ी नहीं गई है जब अगर शीला लेखों पे अगर कुछ लिखा हुआ होगा और हमें पता यह निए कि ये क्या लिखा है तो क्या हमें घड़पा सभ्यता की जानकारी हो पाएगी इस ते या पकी मिट्टों की जो मिट्टी की मोहरे हैं उन्पे जो अंकित लेक हैं जब तक हम उन लेकों को पढ ही नहीं पाएंगे तब तक क्या हम ये जान पाएंगे कि भई क्या लिखा है इसमें और क्या-क्या व्यवस्था थी तो याद रखना शिलालेक अंकित लेक इस तरीके की जो भी प्रणालिया है उनका भडपा सभ्यता की जानकारी से कोई संबंद नहीं है क्योंकि लीपी तो ह में हमको नगर के नगर मिले हैं पूरी व्यवस्था मिले कि भई सड़के कैसी है नालिया कैसी है कुए है घरों की व्यवस्था कैसी है मृदभांड कैसे है उसमें भी फिर डाइवर्जन है आप देखोगे कि कुछ मृदभांड हाथ से बने हैं कुछ चाक से बने हैं कुछ पर डिजाइनिंग है ठीक है नगर भी तीन कई नगर आप जैसे धोला वीरा देखोंगे तीन भागों में है तो उससे हमें आइडिया लगता है कि भई जो किला टाइप का है उसमें राजा टाइप के लोग रहते होंगे जो निचला नगर है उसमें lower middle class रहता होगा तो ये प ठीक है भई बहुत बढ़िया next question ये बताइए निमन लिखित में से कौन सा सिंदू घाटी सभ्यता पर प्रकाश डालता है मतलब सिंदू सभ्यता की जानकारी कहां से मिलती है शिलाले एक पुरा तत्व संबंदी खुदाई बरतन की मोरे धार्मिक ग्रंथ कभी इस तरीके क ये कौन से धारमिक ग्रंथ लीपी तो पढ़ी नहीं गई very good answer बिल्कुल 100% हो जाएगा बी बहुत बढ़िया next ये बताइए ये करनी की कोई जरूत नहीं है एक बास सुरू ध्यान से हमको केवल दो का नाम याद रखना है एक है दयाराम सहानी एक है राखाल दास बनर जी इतने सारे नगर मिले हैं हडपा में अगर ये याद करोगे किसने कौन सा नगर खोजा है और रियदी विद्वान बढ़ना है तो आप बिल्कुल फ्री हो याद करने के लिए मैं रोकूंगी नहीं लेकिन यार कर भी लोगे ना याद तो याद नहीं रहता इतना सारा हमें पढ़ना होता है यही टोपिक थोड़ी ना कंप्लीट करना है जैसे देखो आइस 1994 में कोशन पूछा अभी आऊंगे उस वाले कोशन पर पिछले वाले पे भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष कहां से मिले हैं खडपा संस्कृती पश्चमी सभ्यता क सोरी पश्चमी भारत की तामरपाशान वैदिक सहिता चांदी के आहद सिखे ए बी सीडी बहुत बढ़िया वैरी गुड याद रखेगा कहां पे हडपा सभ्यता में सबसे पहले चांदी के जो प्रमाण है प्राचीनतम साक्ष का हडपा सभ्यता में मिले है अजमेर अलवर राज़स्थान का यह नहीं तो यहां तक आप क्या समझे ये धातुएं मैं वैसे ही नहीं बोल रही, बार-बार याद करना भी मैं दिखाऊंगे, आइस में कैसे question पूछे हैं इस topic से, ताकि आप deal कर सको, तो याद रखेगा, तामबा, कांसा, चांदी, सोना, लिखने में time waste नहीं करेंगे बई, ये चार धातुएं आपको याद रख नहीं मिले, next, हडपा में मिंटी के बर्तनों पर सामान जेता है, किस रंग काउपयोग किया गया, बता दो फटापट, लाल, नीला, हरा, पांडू, नीला, ये पता होना चाहिए, ये जो मृत भांड है न दोस्तों, चित्रत मृत भांड, basically, लाल और काले मृत भांड, ये ह विशेष्टा है, तो याद रखेगा, किसकी विशेष्टा है, हडपा सभ्यता के जो मृत भांड होते थे, लाल और काले, रंग की चित्रकारी होते थे, ठीक है, याद रखेगा, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है, बताओ फटापट, पूरवारिया, अपको यहाँ पर मूर्ति पूजा, बहुत सारी मात्री देवी की मूर्तियां मिलेगी, ठीक है, याद रखना शिवलिंग, आपको यहाँ पर मिलते हैं, इसके अलावा आपको योगी की मूर्ति मिलती है, ठीक है, तो मूर्ति पूजा का आरंभ हमको दिख गया था हडपा सब्यता से, हिम्रिण मूर्तियां, मात्री देवी की मूर्तियां, बड़ी संख्या में मिलेंगी आपको, हडपा सब्यता से, तो याद रख लीजेगा, हमें ऐसे प्रतीक मिलते हैं, जैसे पीपल, स्वास्तिक, ठीक है, ये सारे प्रतीक हमको मिलते हैं हडपा सब्यता से, यग्य की आहूतियां मिली है, तो हमको ये प्रमान भी मिलता है कि यग्य भी होता होगा यहाँ पे, लेकिन याद रखिएगा दोस्तों, मंदिर नहीं मि याद रख लीजिएगा मूर्तियां मिली है मंदिर का मतलब क्या है धाचा होगा कि पूरा एक दिवार है वहाँ पे गर्व ग्रह है वहाँ पे देवता है उस फिर मंदिर की बनावट अलग-अलग हो सकती है वो फिर हम आगे पढ़ेंगे कल्चर में मंदिर कहीं नहीं मिले है इस बात को याद रहा है मूर्तियां मिली है ठीक है जैसे मूर्ति पूजा का आरम यह अभी करके हटे है तो हमें पता है पूर बार एक आध कोशन पता नहीं क्यों रिपीट हो गया यह बताओ भई आईस दो हजार एक का कोशन है निवन लिकित पश्वों में से किस एक का हडपा संस्कृति में पाई मुहरों और टेरा कोटा की जो कलाकृतियां मिली है जो मुहरे मिली है या जो भी कलाकृतियां मिली है मिट्टी की लखडी की उनके उपर निरूपर नहीं हुआ है गाएं का भाथी का गैंडे का बाग का अंसर बताओ फटा पर केपी ललित प्रतीभान निशा संस्कृति विनीद अभीनाव तुलबुली आरबी आरबी गलत हो गया बच्चे कोई बात नहीं याद रखेगा दोस्तों गाए का अंकन नहीं मिला है यहाँ पे दो चीजे याद रखनी अगर आपसे यह पूछे कि भई हडपा सभ्यता में गाए थी ही नहीं तो गलत हो जाएगा यहाँ पे विद्वानों में मत भेद है क्योंकि हमें कई सारे स्थानों से गाएं के अवशेश मिले हैं लेकिन गाए को जो प्रमुकता दी गई यानि जो गाए को पवित्र माना गया वो माना गया वैदिक काल और गाएं को जो प्रमुकता दी गई गाएं ही सब कुछ है यह वाली जो अवधारना पनपी यह वैदिक काल में पनपी लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हडपा में गाएं नहीं थी गाएं थी इसके बकायदा प्रमान भी आपको मिलते हैं लोथल से प्रमान मिलता है, सुरकोटदा से प्रमान मिलता है, गाएं के अवशेश मिले हैं, याद रखिएगा, अवशेश मिले हैं, लेकिन परमुख नहीं थी गाएं, और जो मोहरे हैं, मोहरों पे गाएं का अंकर नहीं मिलेगा, यानि हाथी, बाग, गैंडा, बकरी, इन सब की अंकर मिले गया ठीक है याद रखेगा ये ध्यान रखेगा बिल्कुल नहीं भूलना है अगर ये कह दे कि भई गाएं बिल्कुल ही नहीं मिली है तो गलत हो जाएगा क्योंकि हमको कहीं जिक ऐसे गाएं के प्रमान मिले हैं मैंने एक्जेम्पल भी बताया आपको ल बताओ भई यहां से अब पंसाद कोशिन करेंगे बिल्कुल टिप्स पे चीज़े हो जाएंगी लोठल से क्या मिला है काली बंगा से क्या मिला है धोला वीरा से क्या मिला है बनावली से क्या मिला है options आपके सामने फटाफ़ट बता दो A का हो जाएगा ठीक है जी B का हो जाएगा ठीक है जी C का हो जाएगा ठीक है जी और D का हो जाएगा हाँ D का हो जाएगा ये बहुत बढ़िया answer simple सा निकल गया है answer बता दो क्या होगा Very good महेंद्र रुची यहाँ पर कहीं बच्चे गलत कर रहे हैं कोई बात नहीं, वो ऐसे questions में होता है, फिर भी ध्यान से कीजिए, अंसर होगा, very good, legit, SP, संस्कृती, चुलबुली, मेगा, गौरफ, very good, अंसर देखो, कुछ ने, हमें पता है, लोथल कहां है, गुजरात में था, ध्यान रखना, यहां से मिला है, गोद्धी वाड़ा, बंद से हमें मिलता है, गोद्धी वाड़ा, काली बंगा से हमको क्या मिलता है, दोस्तों, काली बंगा से हमको मिलता है, जुता हुआ खेत, याद रखना, काली बंगा कहां है, राजस्थान में, तो काली बंगा से हमको मिला है, जुता हुआ खेत, बनावली पूछ लेगा, वो द याद रहेगा याणि लोत्थल से क्या मिला गोधिवाड़ा पटाया यह जैसे शिंपल पूछ लेता है एक जुते हुए खेत की खोज कहां, जुता हुआ खेत कहां मिला है, बताओ फटाफट, मोहन जोदरो, काली बंगा, हडपालो थल, ABCD, ABCD, फटाफट, बहुत बढ़िया, ये सीधे कोशिन पूछते हैं दोस्तो, IS में भी और PCS में भी, आपको ये कुछ-कुछ विशेशना य जैसे रिजर्वेयर कहां से मिले हैं, स्टेडियम कहां से मिला है, जुते हुए खेत, हल, तो हमारे दिमाग में होनी चीए, और कैसी होएंगी, जब हम बार-बार प्रैक्टिस करेंगे, हमने अभी देखा, काली बंगा कहां पे है, राजस्थान में है, और ये भी याद क्या मिला, मोहन जोदरों से क्या मिला, बहुत इंपोर्टेंट है, बता दो फटा-फट, मोहन जोदरों से हमको मिला है, D का हो जाएगा, ये, काली बंगा से मिला है, C का हो जाएगा, ये, अंसर निकल गया, अच्छा, दोनों में है, अब हम देखेंगे, लोथल, लोथल से मिला हमको ठीक है जी बिलकुल सही बात है अंसर निकल गया बहुत बढ़िया गोरवारती वसीम ध्यान से करो बच्चे फोड़ा सा इधर उधर हुआ है आपका शायद वेरी गुड साक्षी दिव्या पूर्णी मा अजय अभिनाव सक्सेस अभनी वेरी गुड याद रखना ल नर्तकी की मूर्ती हडपा से हमको शवाधान आर थर्टी सेवन मतलब पूरे शवाधान का एक पूरा वो मिला है कब्रिस्तान मानलो आप कब्रिस्तान कहां से मिला है तो वो हडपा से मिला है याद रहेगा हडपा से शवाधान यानि कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन लोथल से गोदिवाडा, काली बंगा से जुता हुआ खेत, मोहन जोदडों से नर्तकी की मूर्ती, बनावली से हल, याद रहेगा, ठीक, next question, जैसे ये question भी पूछता है दोस्तों, हमें कुछ important स्थली याद रखनें कि कौन सा किस नदी के किनारे था, और विशेशकर हडपा तो पता ह होना ही होना चाहिए, बता दो फटा-फट, खडपा, हस्तिनापूर, नागरजुन, कॉन्डा, पैठन, अंसर बता दो, एका हो जाएगा, जी, एका हो जाएगा, जी, एक से ही निकल जाएगा, हस्तिनापूर का हो जाएगा, ये, नागरजुन, कॉन्डा का हो जाएगा, य एक से ही निकल जाएगा बहुत बढ़िया मनीशा लिट्टी आर्ती एसपी विनीद गोरव केजी एफ बहुत ही बढ़िया विक्की रोय जैक याद रखना बिल्कुल सही बात है अंसर क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा B क्यों भई याद रख लिजेगा जो हडपा है वो रावी नदी के किनारे है हडपा किस नदी के किनारे रावी नदी के हस्तिनापुर आपको याद रखना है दोस्तों हस्तिनापुर गंगा नदी नागारजुन कोंडा कहां पे नाम से इस पश्ट है कृष्णा नदी नदी आप देखोगे कृष्णा कावेरी तो ये नागरजुन कॉंड़ा आपको कृष्णा नदी आन्वर प्रदेश के आसपास मिलेगा पैठन याद रख लेदा पैठन है आपका गोदावरी कभी भी पूछ सकता है इस तरीके के कोश इसके अलावा सी का हो जाएगा ये दोनों में दे दिया है इसके अलावा रोपड का हो जाएगा बिल्कुल एजी अंसर निकल गया और काली बंगा का हो जाएगा आपका बहुत बढ़िया A, B, C, D, कोई बात नी, very good अंजली, राज, अभिनव, पूजा, अवनी, केरल, बहुत बढ़िया, याद रखना, A, कैसे हो जाएगा, हडपा का हमको पता है, कहां है, जी, रावी नदी पे है, याद हो गया हडपा, रावी नदी के किनारे, लोथल का याद रखना, लोथल थ राजस्थान में है, जुते हुए खेत के साक्षे मिले हैं, और ये घगगर नदी के, घगगर नदी पर आउस्सित्धा, रोपड हमको कहां मिला है, सतलज नदी, रोपड वैसे भी हमको पता है, पंजाब में है रोपड, तो पंजाब कौन सी नदी, तो सतलज नदी, याद कि हडपा जो है सतलज नदी के किनारे पर सिद्ध था, तो गलत हो जाएगा, याद रखना, ये छोटे-छोटे फैक्ट से ही आपका बड़ा कोश्चन सही होता है, हडपा रावी नदी के तड़ पर था, जैसे सेंदव सब्यता का महान सनानागार कहां से मिला है भई, आपक पर पड़ा जोटा उपटा पड़ा वेरी गुड मीशन, अंतिमा, सुरूची, नंदनी, श्वेता, अच्छा बच्चा, सना, स्मिता बहुत बड़ी आपके महां जोदो से, नानागार मिला है कहां से महां जोदो से, अब एक बार सुनो ध्यान से, स्नानागार मिला मोहन जोदरो से भडपा से क्या मिला कबरिस्तान मिला भई शवाधान लोथल से क्या मिला हमको गोतिवाडा मिला काली बंगा से क्या मिला जुता हुआ खेत मिला बनावली से हमको क्या मिला हलकी प्रतिकृति मिली यही तो 7-8 चीज़े याद रखनी है यहां से बार-बार कोशिन बनते हैं ठीक है? याद रखेगा मोहन जोदरो जैसे विशाल सनानागार किस पुरा तत्व स्थल से पाया गया है आप लोगों को नहीं बताना है अब तो महान सनानागार यदि आप से कभी भी पूछे तो मोहन जोदरों से मिला है विशाल सनानागार हडपा मत कराना भूल के भी ठीक है? याद रखेगा यह बताएं निम्न लिखित में से कौन सा कथन असत्य है? मतलब कौन सा कथन गलत है नगरों में नालियों की सुद्रिड व्यवस्ता थी व्यापार और वानिजय उन्नत दशा में था मातरी देवी क्यों पास न की जाती थी लोग लोहे से परिचित थे सिंपल सा कोशन क्या गलत है भई? बहुत बढ़िया मिशन, लिट्टी, आर्थी में पहले करवा चुकी हूँ इस कोशन को बहुत ही बढ़िया केजी है, राज, पंकज आर्थी, माही निशा, गेमिंग बहुत बढ़िया याद रखेगा लोहे से परिचित नहीं थे बाकी चार धात्वें आपको याद रखेगी है व्यापारवाणी जउननत दशा में था आपको उद्योगों का एक उननत स्तर मिलेगा आयात निर्यात के साक्षे हमको मिलते है गोधिवारा मिलता है हमको ठीक है, मात्रे देवी की उपास ना याद रखना भी एक कोशन पूछा था ना मूर्ति पूजा के सबसे पहले साक्षे कहां मिले है तो हडपा सभ्यता में मिले है वही मूर्ति पूजा यानि मात्रे देवी की पूजा होती थी लेकिन मंदिरों के साक्षे नहीं मिले है हडपा सभ्यता से कहीं से भी ठीक है, याद रखेगा लोहे से परिचित नहीं थे जैसे एक कोशन आप यदि कोई भी बच्चा UP PCS देने जा रहा है जो बच्चा PCS देने जा रहा है वो इस कोशन को जरूर करके जाए भई ध्यान रखना ये पूछता है अभी मुझे बताओ कौन सा गलत है मतलब कौन सा सही सुमेलित नहीं है गलत पूछा है आलंगिर पूर उत्तर प्रदेश लोथल गुजरात काली बंगा हरियाना रोपड पंजाब इसमें से गलत क्या है काली बंगा कहा है इकनी देर से बता रही हूँ काली बंगा राजस्थान में है और काली बंगा से जुते हुए खेट मिले है और काली बंगा किस नदी के किनारे है अभी बताया था घगगर बार बार याद करोगे तभी याद होगा ठीक है बाकी आलंगिर पूर याद रखना यूपी पीचेस वालों सीधा पूछेगा आलंगिरपूर कहा है तो उत्तर प्रदेश में लोथल कहा है तो गुजरात में रोपड कहा है तो पंजाब में काली बंगा कहा है राजस्थान में हरियाना मत कराना ठीक है याद रखेगा जैसे ये UPPCS का ही है नीमनली कित में सिंधू सभ्यता के कौन से नगर उत्तर प्रदेश में स्थित हैं बताओ काली बंगा लोथल आलमगीरपूर हुलास अंसर बताओ फटाफट कौन कौन से UP में उत्तर प्रदेश में स्थित हैं अंसर बताओ फटाफट ABCD बहुत बढ़िया याद रखिएगा दो नगर याद रखने है आलमगिरपूर उत्तरप्रदेश में है और हुलास हुलास का नाम भी आपको याद रखना है दोस्तों हुलास ना सहारनपूर के आसपास है तो कभी आप लोगों से पूछे कि भई सिंदू सभ्यता के दो कौन ठीक है बच्चे याद रखना बाकी आपको पता है काली बंगा कहा है रिवाइस कर लिया करो ना काली बंगा है राजस्तान में लोथल कहा है लोथल है जी गुजरात में काली बंगा से जी मिले हैं हमें जुते हुए खेत लोथल से मिले हैं जी हमको क्या मिला है गोदी आदू, B का हो जाएगा ये, C का हो जाएगा ये और D का हो जाएगा, ठीक है, A, B, C, D, नई बचे, जंद बाजी मत करो, very good, अंजली, श्वेता, विपिन, साक्षी, आर्थी, अंतिमा, अखिलेश, बहुत बढ़िया, RBK, विक्की, KGF, राज, विनी, बहुत बढ़िया, या काली बंगा कहा, काली बंगा, हरियाना में की राजस्तान में, फटाफट, राजस्तान, और राखी गड़ी कहां पे है, हरियाना में, ध्यान रखना, मांडा, कहां पे है, देखो, हम ये बोलते हैं, कि भई, ये जो सिंदू घाटी सभ्यता है, यहां से यहां, मांडा से ले और यहां पे आलमगिरपूर तक आलमगिरपूर है आपका कहां पे यूपी में और यहां पे आपका बहुत सारे स्तल हैं ये क्या नाम है चाहूंदड़ो है ठीक है एक और स्तल है ठीक है ध्यान रखना ये इसलिए important है कई बार simple question आ जाता है वो simple question गलत नहीं होना जाए जैसे यह बताओ कौन से सिंध में है मोहन जोदडो चाहूदडो सुरकोडदा कौन कौन से सिंध छेतर में है इन में से अंसर बता दीजे फटा फटा अंसर इसका हो जाएगा बहुत इजी है ABCD क्या हो गया अपने आप वारता बाद में कर ले पहले मैं बेट कर रही हूँ आपके अंसर का बहुत बढ़िया ओल नहीं आएगा महिंद कैसे ओल कर दिया सिंध में सुरकोडदा कहा है बच्चों यह हमें बड़ा गलत लगता है एक जैसे से नाम लगते है मोहन जोदडो चाहूदडो तो कर देते हैं सिंध में याद रखना सुरकोडदा कहा है कौन बताएगा मुझे याद रखेगा अंसर होगा दो और तीन मोहन जोदडो और चाहूदडो यह सिंध छेतर में हैं यह हडपा जो है ना पाकिस्तान की पंजाब रीजन में हैं मतलब उपर वाले रीजन में सिंध में नहीं आता मुझे कौन बताएगा सुरकोडदा कहा है यह भारत में है इतना वैरी गुड विपिन बहुत बढ़िया अफगानिस्तान मत करो लिट्टी वैरी गुड याद रखना सुरकोडदा गुजरात में है नाम लग रहा है हमको थोड़ा सा बड़ा विशाल नाम लग रहा है सुरकोडदा याद रखना सुरकोडदा भारत में है गुजरात में है सुरकोडदा सिंध में नहीं है मोहन जोदडो चाहूंदडो यह दोनों सिंध छेत्र में है सुर्कोट दा गुजरात में है कई बच्चों को पता नी क्यूं में को भी होता था जब मैं स्टूडेंट थी कोई बात नी अब मैं लेक्चर दे रही हूं आपको ठीक है यह बताए इसकी कोई जरूत निया चाहूंदुडों का उत्खनन का अंदरदेश किस ने दिया था वै बिल्कुल सही बात है गोडे की पहचान होई है वही बिल्कुल सही बात है सुर्कोटदा से अंसर बताओ कौन सा आप पाकिस्तान में है यहां पर जो बच्चे बहुत बढ़िया मैक्सिमम बच्चे बी है मैक्सिमम नी सारे बच्चे बी दे रहे हैं बहुत ही बढ़िया क् सिंपल सी बात है इतनी देर से बता रही हूँ काली बंगा राजसान में है, लोथल गुजरात में है, आलम गिर्पूर आपका यूपी में है, ठीक है याद रखना हडपा जो है अब पाकिस्तान में है, सिंपल सा कोशन था रंगपूर जहां हडपा की समकाली सभ्यता है, रंगपूर कहां पे है भई, हमने देखा लोथल गुजरात में है, सुर्पोटदा गुजरात में है, रंगपूर कहां है, पंजाब, यूपी, राजस्थान, सोराश्ट्र, यूपी, PCS या जितने PCS हैं, विल्कुल सीधा कोशन बनेगा, I.S. में भी उल्टा करक है, very good, सोराश्ट्र में है, रंगपूर, सोराश्ट्र, गुजरात याद रखना, तो अब आपको गुजारात क्यों बोल रहे हैं, गुजरात, बहुत ही प्यारा स्टेट है, गुजरात, ध्यान रखना, रंगपूर यहीं है, लोथल यहीं है, ये सुर्कोटदा यहीं है, क दधेरी है, अब सिंपल कोशिन पूछ रहे हैं, बता दो, जम्मो, पंजाब, हर्याना, उत्तर प्रदेश, ABCD, यार, एंशेंट करवा रही हूं बच्चे, अभी मैं हिस्ट्री पूरा कंप्लीट नहीं गरा रही, आपके पीडी से पहले, मेरा एक टार्गेट है, एक क्लास में लेके आऊंगी, 2021 से लेके, और 2010 तक के IS की सारे कोशिन एक साथ करवा हूंगी, टेंशें ना लो, लेकिन अभी हम एंशेंट को पढ़ रहे हैं, खाली एंशेंट को, वेरी गुड, याद रखेगा, पंजाब में है, ये जो A वाले है न, ध्यान रखना, अंसर होगा इस लोथल कहा है? तो हमको पता है, जी गुजरात में है, खडपान यहां नहीं है, मोहन जोद्रो यहां नहीं है। याद रखना मैं बता चुकी हूँ लोथल गुजरात भोगवा नदी पे गोधी वाड़ा मिला है यहां से चार चीज़े लोथल के बारे में जैसे ये आपको पता ही है कहां है काद कोई बात नी हरपा सब्यता जैसे लोथल है लोथल कहां है गुजरात में हमको मैं आपसे नह बहुत बढ़िया याद रखेगा अंसर हो जाएगा लोधल पतन अगर मतलब गोधी वाड़ा मतलब बंदर गाहा कहां मिला है लोधल भोगवा गुजरात ठीक है याद रखना जिसे हल का टेरा कोटा कहां से मिला है भई घुमा फिरा के वही कोशन आते हैं एक बार अगर सिंदु घाटी सभ्यता कर लिया उसके बाद सिंदु घाटी सभ दो बच्चे अंसर अंसर बहुत बढ़िया याद रखेगा बनावली मैंने भी अरे टिक यहां कर रही हूं वो यहां रहा है बनावली ल या नहीं आज रखना बनावली से क्या मिला है हल मिला है ठीक है जैसे कौन सी सिंदु घाटी सभ्यता से संबंधित थल नहीं है कौन स पुत्र का जो उद्भव है या ये जो नाम में कब आएगा महाजनपद काल में काली बंगा राजसान रोपड पंजाब लोथल गुजरात ये सारे सिंदु घाटी सभ्यता के नगर है पाटली पुत्र नहीं है जैसे ये बहुत अच्छा कोशन है ये बताईए हडपा का अच्छा को एबी सीडी वेरी गुड लिट्टी श्वेता मेगा विनीद महेंद्र मिश्रा बहुत बढ़िया आर्ती जैक याद रखना राखी गड़ी सबसे बड़ा स्थल है किसका हडपा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है राखी गड़ी ध्यान रखेगा ठीक है पहले ह हुआ करता था धोला वीरा बाद में रिसर्च हुई तो ये अभी हाल फिलाल 16-17 के आसपास सबसे बड़ा स्थल है वर्तमान में कौन सा है तो राखी गड़ी याद रखना राखी गड़ी जैसे सबसे बड़ा हडपन खुरा स्थल है तो ध्यान रखेगा राखी गड़ी व हमें कैसे यूज करना है सोटी-छोटी फैक्स वही किस नदी पर किनारे कौन सा है कहां पर क्या-क्या मिला है कौन सा किस राज्ये में है है न तो याद रखेगा और सबसे बड़ा कौन सा है तो राखी गड़ी याद रखना फिके डीपोर डॉल बिलकुल सही बात है रवीन याद रखना राक्किगडी ये बताईए सिंदू घाटी सभ्यता जिन नदियों के तट पर बसी थी वो कौन-कौन सी नदियां थी सिंदू जेलम चिनाव गंगा बतादो फटा-फट बहुत अच्छा कोशन है तीधा इस बार स्टेटमेंट में पूछ लेगा गंगा नदी के यह पकड़ता है मेरी बातों को होता है किसी किसी दिन ना कुछ चड़ जाता है जुबान पे तो फिर समझ जाओ आप एक बार याद हो जाएं चीज़ें बहुत बढ़िया याद रखेगा गंगा का मैंने अभी आपको बताया ना मान लीजिए यह है भारत जी यह है भारत मैप मेरा मेरे को बहुत बढ़िया नहीं बनाना था तो यह वाला एरिया ही आप देखोगे मांडा से दायमा बाद और जाद से जादा आलमगिरपूरत उसके बार आप फ़डपा सभ्यता का विस्तार ने देखोगे यानि गंगा फडपा सभ्यता से सम्मंधित नहीं है हमको पता है सिंदु तो होगी ही भई सिंदू भाटी सभ्यता ही कहते हैं चिनाब होगी ही और जेलम होगी ही ठीक है याद रखना अंसर हो जाएगा जिसे सिंदुगाटी के लोग पूजा करते थे किसकी करते थे पशुपती की ब्रह्मा की इंद्र और वरुन की विश्णू की बहुत इजी कोशन है किसकी पूजा करते थे अंसर वेरी गुडार्ती वसीम मोनिका क्या कर रहे हो हो सकते है आप पिछला कोशन कर रहे हो बच्चे अंजली लिटी आनंद के जीए फार्ती याद रखेगा पशुपती शिव पशुपती की मूर्तिया हमको मिली है ठीक है हमें देखो घडपा को सोचो एक बार मातरी देव की मूर्तिया मिली यग के प्रमान मिले है तुवास्तिक मिला है पीपल नीम यानि एक तरीके से प्रकृति पूजा के प्रमान मिले है हमकों की वही प्रकृति को भी पूचते थे पीपल और नीम के पत्तों कि या पेड़ की पूजा होती थी इसके प्रमान मिलते हैं लिंग पती की पूजा और एक पुरोहित की मूर्ती मिली है जो कि ध्यान मगन होके बैठा हुआ है ति पतिया छाप है उसके शोल पे और वहां से हमकों एक मिलता है कि योग का जो एक संकल्पना है वो हडपा सभ्यता में रही होगी क्योंकि जो उसकी आखे हैं वो इस तरीके से ध्य आनमगन है जिससे हमें योग का ध्यान का साक्षय मिलता है यह साथ-ाथ चीज़े अगर आपको याद रही तो आप जो हडपा सभ्यता किस-किस धर्म में विश्वास करती थी तो यहां से आपको पता लग जाएगा ठीक है याद रखेगा पशूपती की पूजा करते थे य यह जो है ना जिससे ब्रह्माजी ब्रह्माजी की अवधारنا तो बहुत बाद में आएगी इंद्र और वरुन के अवधारना आपको वैदी काल में दिख़ जाएगी विश्नु की अवधारना भी आपको बाद में दिखेगी ठीक है याद रखेगा ये बताएए मोहन- यह याद रख सकते हो PCS बगेरा के लिए कि किस ने आदेश दिया था कि खुदाई करवाई यह इनका और फिर इनकी 1921 में हडपा की खुदाई हुई 1922 में मोहन जोदुरो बहुत बढ़िया याद रखेगा अंसर हो जाएगा सर जोन मार्शल सर जोन मार्शल ठीक है इनके कहने पर फिर जैसे यह कोशन आ जाएगा सिंदु खाटी सब्वेता को खोज निकालने वे जिन दो भारतियों का नाम जुड़ा है वो कौन से है अंसर बता दो राखलादास दयाराम साहनी मार्शल इश्वरी ओप्शन्स आपके स बहुत बढ़िया है वो सकता है बच्चे ना बी जो आ रहा है वो पिछले कोशन का अंसर आ रहा होगा वेरी गुड याद रखेगा दयाराम साहनी का आपको नाम याद रखना है 1921 में इन्होंने हडपा ठीक है दयाराम साहनी हडपा और राखल दास बनर जी आपका मोहन ज 1992 1992 नी 1922 यार 1921 में ये 1922 में ये ठीक है तो हडपा और मोहन जोड़ो हडपा दयाराम साहनी मोहन जोड़ो राखल दास बनर जी ये दोनों नाम याद रख लीजेगा ठीक है जैसे यह बताए निमनल इखित में से कौन साही सुमेलित नहीं है यानि क्या गलत है बताओ बटा हडपा दयाराम साहनी इसको याद ही नहीं करना हमको याद ही नहीं करना भई लोथल किसने कोजा सुर्कोटदा किसने कोजा धोला विरा किसने कोजा ऐसे बहुत सारे नगर है याद नहीं होंगे बस हमको दो याद रखने दयाराम साहनी और राखल दास बनर जी ये सही है कि हडपा का उत्खनन कर दिया था एक पुरा तत्व विद ऐसा था जिनोंने हडपा का उत्खनन कर दिया लेकिन इसके महत्म को नहीं समझ पाया सो चाह पता नहीं क्या यह समझी नहीं पाया कौन था वो महाश्य है कुनिंग conserv, Martimer, Willer, Deless याद रखेगा कोई बात नहीं PCS के लिए आप याद रख सकते हो कनिंगम थे कनिंगम ने क्या किया था हडपा सभ्यता का पुरातात्व विद्ध मतलब ये थे देख लिया था लेकिन ये समझ नहीं पाये थे कि इतनी विशाल इतनी एक तरीके से विक्सित सभ्यता भारत में हो सकती है क्या ध्यान रखना कनिंगम ये बताओ किस घर में कुओं के अफशेश मिले हैं सिंदु घाटी सभ्यता की विक्सित अवस्था में किस स्थल पे कुओं के अफशेश मिले हैं हडपा काली बंगा लोथल मोहन जोगलो अंसर बताओ फटाफट A B C D पटाफट कुओं के अफशेश कहां से मिले हैं वेरी गुड याद रखेगा यहाँ पे आपको कई किताबों में काली बंगा भी मिलेगा देखो मैंने अभी अपने जितने सोर्सिस से देखा सबसे पहली बात हमको याद रखनी हैं मोहन जोदरों में सबसे ज़्यादा प्रमाण मिलते हैं लेकिन आप किसी एक बुक में काली बंगा भी इस इस कांसर दे रखा है मैं एक बार उस बुक को कुद से पढ़फ़ऊंगी उसके बाद आपको इस पर कंफर्म अंसर बताऊंगी लेकिन तब तक आप मोहन जोदरों ही मानेंगे काली बंगा एक बार मु अब हर एक शब्द पर क्यों जाते हो मैं 700 है तीन सो से जादा अब गिन के 700 तो नहीं है ना ध्यान रखना वहुत सारे कुओं के अफशेश मिले हैं मोहन जोड़ों से याद रखने मोहन जोड़ों निमनलीखीत में से कहां पेश्थित है वही फटा फट बता दो भारत के गुजरात में भारत के पंजाब में पाकिस्तान के सिंध परांत में अफगानिस्तान में time waste करने का कोई फाइदा मेरे को लग नहीं रहा मैं खुदी बता देती हूँ आपको पता है मोहन जोदडो कहा है तो पाकिस्तान के सिंध प्राथ मोहन जोदडो चाहूंदडो अभी कोशिन कराया था ना सिंध में है ये दोनो खडपा कहा है पाकिस्तान में है बाकि आपको पता है गुजरात में तीन है गुजरात में आपने देखा आपने देखा क्या नाम है लोथल देखा और सुरकोटदा देखा पंजाब में आपने क्या देखा पंजाब में आपने क्या नाम था इसका यार जो रो पढ़ देखा, ठीक है? ध्याना ये बताओ भई, कलानुक्रम बताना है इनका सोने के सिक्के, मतलब पहले क्या आया? आहत मुद्रा, लोहे का हल, नगर संस्कृती अंसर बताईए, क्या कब आया? अंसर हो जाएगा, ये, ये उसके बाद आपका हो जाएगा, ठीक है उसके बाद, अंसर बताओ फटाफट, A, B, C, D मोनिका शर्मा, इसलिए बच्चे कर रही हूँ क्योंकि ये ना, रिवीजन सेशन है बच्चे यहाँ पे ना, मेरा उदेश है आपको याद कराना, सिखाना है अगर हर एक बच्चे के अंसर का बच्चे बेट करने लग गई ना, मैं तो फिर एक एक कोशन पे हमें कम से कम तीन, तीन, चार, चार मिनिट देना पड़ेगा अभी उन बच्चों की मनोदशा सोचिए जिनका एक्जैम है, पांस तारिकों उसके बाद UP, PCS वाले है, जिनका बारा तारिक को एक जैम है, तो हमें अभी उनके point of view से सोचना है, मेरा target है, आपको बस याद हो जाएं चीज़े हैं ना, बच्चे, इस चीज़ को समझी आप, बहुत बढ़िया अंसर हो जाएगा D, क्या आया जी सबसे पहले नगर संस्कृति, किसी को कोई शक, 25 से लगभग 1750 के आसपास हम देखते हैं, परिपक्व खडपा सभ्यता, 23 से 1750 के आसपास, खडपा सभ्यता, यानि नगर संस्कृति, उसके बाद लोहे का हल आएगा, आपका वैदिक काल में आहत मुद्रा आएंगे, आपकी 630 पूर्व, जो की महाजन, पदकाल वगएरा आजाएगा, तो आहत मुद्रा हैं, आपको वहाँ पे दिखेंगी, सोने के सिक्की आएंगे आपके, जो ये यव और ये जो शाशक थे लगभग 220 पूर्व के आसपास ठीक है, तो सबसे पहले नगर संस्कृती, उसके बाद आपका लोहा, उसके बाद आपकी आहत मुद्रा और आहत मुद्रा के बाद आपको दिखेंगे सोने के सिक्के ठीक है, अंसर हो जाएगा D, क्रम बिल्कुल सिंपल सा है, जिससे सर्व प्रथम, मानम ने निम्न धातू का उप्योग किया, कौन सी धातू का उप्योग सबसे पहले किया है, सोना, चांदी, तामबा, लोहा, अंसर बताओ पटापट अंसर पटापट बताइए सबसे पहली कौन सी धातू मानम ने उप्योग की कभी भी statement में दे देगा बहुत बड़िया याद रखेगा तामबा all over आप देखोगे न तो सबसे पहले मानव दुआरा प्रियोग की जाने वाली धातू है तामबा कांसा भी तो बाद था कांसा तो तामबे से ही बनेगा न पहले बेसिक तो तामबा होना चाहिए तो याद रखना सबसे पहली धातू जो मानव ने प्रियोग की वो है तामबा ठीक बाकी हमको यह पता है न कि हड़पा सब्वेता में कौन-कौन सी धातू थी तामबा था, कांसा था, चांदी था, सोना था, लोहा नहीं था है ना, revise करा दिया चलो, जिसे हाथी दान्त का पैमाना घडपियस अंदर्व में मिलता है तो हाथी दान्त का पैमाना एक बार इसको देख लेना यारी कहां मिलता है, मेरे हिसाब से मिलेगा यह इसको एक बार question mark लगा दो, ठीक है बाद में देखेंगे, यह बताओ घडपा कालिन्स थलो में अभी तक किस धातो की प्राप्ती नहीं हुई है अंसर simple सा है, बता दो तामबा, सोना, चांदी, लोहा, A, B, C, D A, B, C, D बहुत बढ़िया, अंसर बिल्कुल simple सा है, इतनी देर से बता रही हूँ, लोहे के प्रमाण हमको हडपा सभ्यता से नहीं मिले है, होब आप लोगों पभी तक 3-4 क्रक्स याद हुए होगे कि भई हडपा सभ्यता से कौन-कौन से दातु मिले है, तो तामबा, कांसा, सोना, चांदी, लोहा नहीं मिला है दूसरी बात धार्मिक जो प्रतीक है कि भई किस-किस की पूजा करते थे, मूर्ती पूजा करते थे, तो जी करते थे उसमें भी प्रकर्टी पूजा करते थे क्या यग्य था क्या योग था क्या ये स्थारी चीज़ें आप देख चुके है मंदिर था क्या तो मंदिर नहीं था यहीं से बड़ा कोशिन बना देगा यूपियस्टी ठीक है? याद रखना जैसे घगर और उसकी सहायक नदियां, निम्न लिखित में से कौन सा स्थल घगर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? आलमगिरपुर, लोथल, मोहनजोदर और बनावली, अंसर बताओ फटाफट वैसे भी आप बहुत आसानी से इस कोशन को निकाल सकते हो घगर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में कौन सा स्थल स्थित है? बहुत बड़ी आंजली, साक्षी याद रखना घगर से हमने किसको याद किया था? काली बंगा को लेकिन बनावली भी आप देखोगे बनावली, घगर और उसकी सहायक नदियों की आसपास थे थे, राज़स्तान और हर्याना और काली बंगा और बनावली में कुछ ज़्यादा डिफरेंस दिये, अंसर हो जाएगा बनावली, ये बताए जैसे मोहन अब बताओ गई, मोहन जोद्रो तथा हडपा नगर अब विलुप्थ हो गए है यानि अब नहीं है ये नगर नगरों में अब ऐसा थोड़ी नहीं उन नगरों में लोग रहते हैं, उद्योग करते हैं अलर्जी हो गए भरी कोई बात भी वह खुदाई के दोरान प्रकट हुए थे बताओ फटाफट अंसर क्या होगा दोनों सही है, सही व्याख़ा है दोनों सही है, सही व्याख़ा नहीं है और कोई महेंद्र बहुत बढ़िया और कोई ध्यान से करो, कहीं बच्चे ए बोल रही है साक्षी घरम पानी एक ग्लास में दे दीजिए अंतिमा मोहोती बढ़िया याद रखना आंसर क्या हो जाएगा आंसर होगा इसका B काहे भी होगा मोहन जोदणो और हडपा अब विलुप्त हो गए है इसमें कोई शक है ऐसा तो है नहीं हडपा में अभी भी लोग बैठके व्यापार कर रहे है विलुप्त हो गए है ये खुदाई के दोरान ये दोनों जो है ये भी सही है ये भी सही है लेकिन आपस में इनका इंटर लिंक नहीं है आपस में वही खुदाई के दोरान प्रकट हुए थे ये बात सही है और ये नगर विलुप्त हो गए है ये बात सही है लेकिन ऐसा है क्या कि हडप्पा और मोहन जोड़ों विलुप्त हो गए हैं इसलिए ये जो है खुदाई के दोरान प्रकट हुए ऐसा नहीं है दोनों अलग-अलग सही है ठीक है याद रहा अंसर भी हो गई जैसे ये बताओ हडप्पन संस्कृति के संदर्व में शैलकृत स्थापत्य के प्रमान कहां मिले है शैलकृत स्थापत्य कालिबंगा धोला वीरा ओठ दीजी आमरी रिजर्वेर आप मान सकते हैं बान्ध पानी को इकठा करने के लिए जो रिजर्वेर बनाये जाते थे कहां मिले हैं इसको याद रख ले न यहां से UPSC में भी कोशिन बना है और हर जगे बनता है अभी जब मैं रिवीजन कराओं ही न तो टिप्स पे हो जाएंगी चीज़े याद रखेगा दोस्तों धोला वीरा धोला वीरा जैसे धोला वीरा जिस राज्ये में है जैसे कोण सा एक अरपा नगर जो तीन भागों में विभकता है किला, मद्यभाग और निचला छेत्र तीन भागों में विभकता है एक ऐसा नगर है हडपा में वो कौन सा है लोथल काली बंगा धोला वीरा सूर कोटदा अंसर बदाओ फटा फट कौन सा नगर तीन भागों में विभकता है हडपा कालीन कौन सा नगर लोथल काली बंगा धोला वीरा सुलकोटदा अंसर बहुत बढ़िया आरबी मनोहर अंतिमा अंजली अपर्णा मिशन गलत हो गया बच्चे हो सकते हैं आप पहले कोशन का अंसर कर रहे हो अजय मोनिका शर्मा विपिन बहुत बढ़िया याद रखेगा अंसर क्या हो जाएगा धोला वीरा यह जो गुजरात का धोला वीरा है ना यह तीन भागों में बटा हुआ था उपरी चेतर यानि किले वाला चेतर मध्यां चेतर और निचला चेतर यह जो तीन भागों में बटा हुआ है यहां से हमें एक एकनॉमिक जो विशमता भी देखने को मिलती है हम एक अ दोलावीरा कहा है गुजरात में है तीसरी बात रिजर्वेयर यहां से कोशन बना है रिजर्वेयर धोलावीरा से मिला है स्टेडियम धोलावीरा से मिला है ठीक है याद रटना जैसे उन्नत जल प्रबंधन में वस्था ये बताओ उन्नत जल प्रबंधन में वस्था का पटापट ए बी सीडी इति देर से क्या बता रही हूँ रिजर्वेयर यानि जल को इकठा करने की जो संकल्पना है हमको कहां से उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था मिली है तो धोला वीरा ठीक है याद रखेगा जैसे द्वी शव ये कोशनी गलत है ठीक है ये बताओ खडपन सलह सनोली ये भी हाल ही में उत्खनन वेसिकली प्राप्त हुआ था इससे हमें पता लगता है मैं बता देती हूँ सनोली हाल ही में उत्खननों से प्राप्त हुआ था मानव शवाधान के साक्षे मिले है यहां से बहुत सारे शवाधान मिले है ये देखा ग भोतिक वस्तुएं मतलब जो भी गहने हैं पशू हैं खाने का समान है ये सब मिलता था यानि इस से क्या मिलता है कि मरने के बाद भी जीवन की अवधारना है इस बात में हडपावासी विश्वास रखते हैं कि मरने के बाद भी इनको इन चीजों की जरूरत पड़ेगी इस अ मध्य अमेरिका भारत बताओ फटाफट कापास की खेती का प्रारभ सबसे पहले कहां किया गया वेरी गुड याद रखेगा भारत में भारत में इनफेक्ट हडपा सभ्यता में ही कपास की खेती के हमें एक तरीके से ये साक्षे मिलते हैं ठीक है याद रखेगा काली बंगा से ठीक है ये बताओ भई देखो IS 2011 में सिंपल सा कोशन पूछा IS 2011 में कोशन पूछ लिए अब आपने इतना पढ़ लिया अब आप अंसर बताओ सिंदू घाटी सभ्यता निम्न लिखित में से विचार कीजिए कौन से सही है पहला यह प्रमुक्तह लोकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यपी उपस्थित था लेकिन वर्चस्व शाली नहीं था वोमन सेंस का कोशन है बिल्कुल और जितना पढ़ाया उससे आप कवर कर सकते हो उस काल में भारत में कपास से वस्त्र बनाये जाते थे अंसर क्या होगा बहुत बढ़िया अंजली, जैक, मांडवी, ध्यान से देखो आदर्श, बहुत बढ़िया लिट्टी, सपना, साक्षी, शिव, चहवाज, ध्यान से देखो बच्चे, कोई बात नी, अंसर क्या होगा वहीं अंसर हो जाएगा क्यों? पहला देखो, मुख्यत है लोकिक सभ्यता थी, धार्मिक तत्व हमको दिखते हैं, मैंने आपको बताया, मात्री देवी, पशुपती, कूबडवाला सांड, या फिर आपको हम देखते हैं, यग्य के प्रमान है, ठीक है, प्राकृति, पूजा के प्रमान है, धार्म प्राकृति तत्व तो है, लेकिन वर्चस्वशाली क्या है, वर्चस्वशाली नहीं दा धर्म, भोतिक तावाद वर्चस्वशाली है, अपने जीवन की उतकृष्टता को बनाया रखने के जो तत्व हैं, हमें अलग-अलग अभूशन दिखते हैं, अलग-अलग मृत्भा धर्म तो है, लेकिन धर्म का वर्चस्व नहीं है, मेरी बाथ समझ में आई, दूसरा कपास से वस्थर, तो हमने अभी पिछले कोशिन में पढ़ा है, कि कपास का प्राचीनतम प्रमान भारत में मिला है, और हडपा में ये प्रमान मिलता है, सूत के, ये कपास के हमको पूरो ही नहीं थे बल्कि वस्त्रों के उपर डिजाइनिंग भी आपको टिपतिया चाप की डिजाइनिंग मिलेगी उसके उपर जैसे ये बताओ IS 2011 में question आया यहां से IS 2013 में question आया अब बताओ answer फटाफट इनके विशाल महल और मंदिर होते थे ये देवी देवताओं दोनों की पूजा करते थे युद्ध में घोडों द्वारा खीचे गए रथों का प्रियोग होता था अंसर बता दो फटा फटा elimination method का प्रियोग ज़रूर कर लेना अंसर बताने से पहले very good सना KGF, Priyanka, Alka अच्छा बच्चा गलत हो गया भई पृती, राज, बहुत बढ़िया निशा, जैक साक्षी, पूजा, रोहित, बच्चे ध्यान से मैं इतनी देर से करन, भोध बढ़िया, पूजा मैं इतनी देर से आप लोगों को एक बात बता रही हूँ कि देखो, मूर्ती पूजा हमको देखने को मिलती है, सबसे पहले यहीं मातरी देवी की मूर्तियां मिलती है, लेकिन मंदिरों का प्रमार हमको नहीं मिला है, पच्चे हडपा सब्भेता से, भई, पूरे मंदिर का एक structure का कोई प्रमार हमको हडपा सब्भेता से नहीं मिला है जैसे ही मेरा एक गलत हुआ तो मुझे पता है एक गलत एक गलत, यानि यदि मैं इस रथों पे confused होती न, confused हो सकती थी मेरतों पे, मुझे confused होना ही नहीं क्योंकि मैं confirm हूँ कि मंदिर नहीं थे, ये हमें पता है, देवों और देवियों, पशुपती की मूर्ती मिली है हमको, तो पशुपती यानि देवताओं की पूजा होती थी, मात्री देवी की बहुत सारी मुर्तिया मिली है, तो हमको पता है भई मात्री देवी, यानि देवियों की भी पूजा होती थी, दो बिल्कुल सही है, अंसर बिना सोचे समझे हमारा निकल गया दो, लेकिन हम तीसरे पर भी पिचार करेंगे, याद रखना दोस्तों, घोडे का प्रमान मिलता है, घोडे का प्रमान मिलता है, सुर्कोटता वगेरा से हमको घोडे के प्रमान मिलते हैं, लेकिन रथ, भई इन घोडों का प्रियोग रथ हीचने में होता था क्या, रथ वगेरा का प्रमाण नहीं मिलता है याद रहेगा आपस में आपस में बतिया लो एक तो है ठीक है ध्यान रख लेना सुन लो कोई बैठा है आपके सामने पढ़ा रहा है आपको है ना तो थोड़ा सा इधर भी सुन लो भई ठीक ध्यान रखना घोड़े के प्रमाण है याद रखना इस बात को लेकिन रथ का रथ हीचने के लिए प्रियोग होता था है कि रथ बगेरा का प्रमाण नहीं मिलता है मंदिर का कोई प्रमाण नहीं मिलता है अंसर हो जाएगा केवल दो सही है याद रखना जैसे अन्यम ने लिखित में से किस पशु कांकर हडपा संस्कृति की मोहरों पर नहीं मिलता है मोहरों पर किसकांकर नहीं मिलता है बैल, हाथी, घोड़ा, भेड बताओ फटाफट क्या नाव है मोहरों पर किसकांकर नहीं मिलता है बैल, हाथी, घोड़ा, भेड गया गया के वैदिक काल में भ호त बड़िया घोडा मोहरों पे नहीं मिलेगा जैसे गाएं मोहरों पे नहीं मिलेगा प्रमाण जरूर मिलते हैं ध्यान रखना हाथी भेढ़ बैल ये सब मिलेंगे हड़पा में जैसे सिंदु घाटी में किसके अवशेश प्राप्त नहीं हुए है गाएं के घोड़े के हाथी के शेर के बता दो मैं बता चुकी हूँ इस कोशन को वेरी गुड आर्ती वसीम क्या बोल रहे हो नहीं नहीं अपरिचित नहीं थे याद रखना घोड़े के प्रमान मिले हैं इस बात पर हालंकि इतिहासकारों में मदभेध है लेकिन आप सुरकोटदा वगेरा से घोड़े के प्रमान मिले हैं बच्चे ध्यान रखना किसके प्रमान प्राप्त नहीं हुए तो शेर के नहीं मिलते हैं, बाग दिखेगा, बाग के प्रमाण मिलते हैं, शेर के प्रमाण नहीं मिलते हैं, घोड़ा मैंने आपको बता है सुरकोटदा वगेरा से गाईं के इस तरीके से जैसे नील नदी पर पनपी तो नील नदी पर कौन सी सभ्यता पनपी तो आपको पता है कौन सी सभ्यता पनप सकती है नील नदी अफ्रीका की नील नदी सब को पता है जोग्रफी में भी पढ़ते हो तो मिस्त्र की सभ्यता पनपी जैसे लेखन कला की उचित प् प्रफम प्राचीन सभ्यता जो लेखन का लाविक्सित करने वाली थी वो थी सुमेरिया सभ्यता याद रखना चलो भई फटा फट रिवीजन के लिए तयार हो जाओ जितना पढ़ा है अभी टिप्स पे हो जाएगा बिल्कुल हलक का टैरा कोटा बिल्कुल सही बात है हलक कहां मिला है इतनी देर से बता रही हूँ बनावली से मिला है ध्यान रखना अब आते हैं मानव समाज में विलक्षन है वही मानव समाज किस पे आश्रित होता है कल्चर पे आश्रित होता है हडपा सिंदु घाटी सभ्यता को हडप चिर whiskey को पुरिए इस सिन्दू घाटि सब्वेता को हडपा सब्वेता के नाम से भी जाना जाता है और इनुसो इस में उननीस सुधाय किसी सिंदोगाटी सब्वेता गैर आ रही है तो हमको कि सब्वेद se सिंदु गाटी सभ्यता है वो शहरी सभ्यता है बाकी आपको पता है जैसे पहले क्यों रखते हैं सिंदु यदि हम एकनौमी की आधार पे देखे तो भई पहले ग्रावीन सभ्यता आनी चाहिए उसके बाद शहरी सभ्यता आनी चाहिए तो मृदभांडों के आधार पे हम वर जानकारी का प्रमुक्स्त्रोत क्या होगा तो पुरा तात्विक खुदाई होगा क्योंकि लीपी तो है लेकिन पढ़ा नहीं गया है ये मैं बता चुकी हूँ प्राचिंतम साक्षय है किसके चांदी के हडपा ठीक है खेतडी और राजस्थान की जावर वगएरा इन सब खान प्री आरिया यानि घडपा सब बेता से हमको देखने के मिलती है मूर्ती पूजा हमने देख लिया तेरा कोटा किस पे किसका अंकर नहीं है तो मुहरों पे अब कंक्लूजन क्या निकला भई घोडे का अंकर नहीं है गाएं का अंकर नहीं है बाकी हाथी बाग गैंडा इन स सब की अंकन हमको महरों पे देखने को मिलते हैं गोडे का और गाएं का अंकन महरों पे नहीं है लेकिन अगर वो ये कह दे गोडा था ही नहीं गाएं थी ही नहीं तो गलत हो जाएगा क्योंकि हमको प्रमान गाएं के भी मिले है लेकिन प्रमुख नहीं थी हमको प्रमान गोड लेके भी मिले हैं लेकिन प्रमुख नहीं थे यहां तक समझ में आया रिवीजन करा दू ना कन्फ्यूज तो नहीं हो रिवीजन करा दू कोई दिक्कत नहीं है ना हमसब दे दो एक बार रिवीजन करा दूंगी तो यह पता लग जाएगा कि यही तो 57 तरीके के कोशन पूछ चाते हैं हडपा सब्यता से हाय तो वह मचाते हैं भूमते हैं ठीक है यह देख लिया इसके बाद हमें यह देखना है भई कहां कहां से क्या मिला है लोथल से गोधिवाड़ा मिला है पता है हमको जिकाली बंगा से जुता हुआ खेद मिला है दोला वीरा से हमको दस चिन्नो बनावली से हमको क्या मिला है तो जिहल मिला है जुते हुए खेत काली बंगा ये सब हमको पता है भई हडपा से हमें कबरिस्तान लोथल से हमें गोदिवारा काली बंगा से हमें जुता हुआ खेत और मोहन जोदरो से नर्तकी की मूर्ती और विशाल स्नानागर भी हमको कहां से मिला है मोहन जोदरों से मिला है याद हो रही है चीजे यह वही वाली कौन सी नदी किसके किनारे है यह याद रखना है भई हडपा रावी नदी के किनारे है लोथल भोगवा नदी के किनारे है काली बंगा घगर नदी और रोपर सतलज नदी यह याद रख ले ना नदियों में और आपको बता दिया कहां है मोहन जोदरों में है कि लोग लोहे से अपरिजित ये कौन सा स्थल कहां है ये आपको अभी तक पता लग गया होगा भ龕 कई कौन से स्थल कहां कहां है यूपी वाला Пом मांडा महराष्ट्र में है दाइम वाभ महराष्ट्र में है काली बंगा आपका राजस्तान में है राखी गड़ी हरियाना में है तो इस तरीके के कोशन ये आप कर लोगे कौन सा कहा है दधेरी आपका पंजाब में है लोथल आपका किस नदी पे है तो भोगवा नदी पे है लोथल गुजरात में है पतन नगर लोथल है जो कि गुज हमको नहीं मिलते हई है है भी एक भोतिक सभीता हम देखने से दिक कि रखिर करे के लोग क्या थे ओब हम HOR drilled इसको कैसे समझना हम जो धार्मिक सभीता होगी और फीर ध्यादा ध्यानी देगी उसका होगा फिर पूजा पाथ करो पड़िया अपना जो है बस लेकिन हम हडपा सभ्यता को देखते हैं भोतिक सभ्यता दिखती है अलग-अलग आप भूशन दिखते हैं आपको यहां पे अलग-अलग डिजाइनिंग दिखती है कपड़ों की डिजाइनिंग केंश सज्जा आप जब पुरोहित की मूर्ति देखोगे ना तो देखोगे कि बालों को भी बहुत बहतरी तरीके से सजाया हुआ है उन्होंने ठीक है तो ध्यान रखेगा स्थल कौन सा नहीं है पाटली पुत्र सबसे बड़ा स्थल याद रखना राक्षी गड़ी सबसे बड़ा स्थल है राक्षी गड़ी देख लिया आपने कौन कौन सी नदियां तो गंगा नदी से हडपा सभ्यदा का कोई संबंद नहीं है सिंदू चिनाब जेलम ठीक है लोग पूजा करते थे पशुपती की पुरा तात्विक ये कोई जरूत नहीं है दो लोगों के नाम याद रखने है राक दयाराम साहनी 1921 हडपा और र जामभा ठीक है अभी तक किस दातू की प्राप्टी नहीं हुए तो लोहे की ये सब आप कर चुके हो धोला वीरा में तीन भागो में कौन सा बटा है धोला वीरा जल प्रमंधन उपनंत धोला वीरा ठीक है सनोली से याद रखना भी हाल फिलाल में उत्वनन हुआ तो शवा में कोशन आया तेरा में कोशन आया Elimination method से कोशन निकल सकता था यह हो गई हमारी सिंदू सब्सक्राइब हमजब दे दो इसी बात के पटाव को पीडियेफ आपको अभी आदे घंटे में मिल जाएगा अभी दूसरा भाई दूसरा टॉपिक आ रहा है क्लास के जस्त आदे घंटे के बाद आप लोगों को पीडियेफ मिल जाएगा मैं भी पानी पीलूँ वीडियो को क्रिप्या करके लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए सुबह वाली वीडियो आप लोगोंने देखी ली होगी ठीक है अब दुबारा क्या कहूँ एक वीडियो में मैं अपनी सारी भावनाओ को व्यक्ष कर चुकी हूँ आप लोगों के स शब्द जो है, वो इंगित करता है, नर्जातिय सम्हू को, यायावरी जन को, भाशा सम्हू को, स्रेश्ट वंच को, अंसर बता ये पड़ा मैं, अरे अभी जान नहीं रही रोहित, मुझे पता था, यहां बच्चे जैसे ही टोपिक खतम, थैंक यू सो मुच मैम, थैंक यू छोड़ दूँगी, क्योंकि मेरी थोड़ी सी व्यस्तता है कहीं, याद रखना आर्ये शब्द इंगित करता है, स्रेश्ट जन को, ठीक है, स्रेश्ट जन, कुलीन, सभ्भय, उत्तम व्यक्ति, ये सब आर्ये शब्द को इंगित करते हैं, ठीक है, याद रखेगा, जैसे क् अधर में विश्वासी, एक वन्शानुगत जाती, किसी धर्म विशेश में विश्वास रखने वाला एक उत्तम व्यक्ति, बताइए फटा-फट, क्लास किये संस्कृति में आर्ये शब्द का अर्थ क्या होगा, अंसर बताइए फटा-फट, बहुत बढ़िया, एक उत्तम व्यक्ति अभी मैंने बता है ना आरिय का मतलब क्या है एक स्रेश्ट वंच एक सभ्य है उत्तम पुलीन यही अर्थ होता है आरिय का जैसे सबसे पुराना वेद कौन सा है भई अब यह बच्चों आला कोशन है फिर भी बता दो एक बार यजुरवेद, रिगवेद, सामवेद, अथर्ववेद लेकिन कुछ बच्चे नए होंगे हमारे साथ उनके लिए बिल्कुल नया कोशन होगा बताओ फटापट, A, B, C, D, सबसे पुराना वेद कौन सा है याद रखेगा चार वेद हैं हमारे इन में से तीन को त्रई बोलते हैं जो पहले तीन वेद हैं उनको त्रई बोलते हैं और सबसे पुराना वेद है रिगवेद याद रखेगा रिगवेद, ईश्वर की महीमा है ईश्वर की स्तूतिया है इसमें स्टूतियां इश्वर की महिमा इश्वर की स्टूतियां एक हजार अठाईस सुक्त हैं और लगभग 10552 इसमें रिच्चाई हैं सुक्त स्त्रोध लोग ठीक है याद रखेगा सबसे पुराना वेद है रिगवेद जैसे त्रही त्रही क्या है पूछ लेगा सीधा सिंपल त्रही क्या है बहुत बढ़िया अलका प्रीती मनीशा अंजली आयूश राज विद्या लिटी स्वाती रोहित बहुत बढ़िया सपना विशाली सिम्रन परिसमिता सुनील त्रही है तीन वेद कौन-कौन से तीन वेद रिगवेद यजुरवेद और साम याद रखे अथर् बढ़िया है जी तो त्रही तीन वेद हैं जी रिगवेद यजुरवेद और साम अथर्ववेद बात का होगा जैसे यह बताओ किस वैदिक गरंथ में वर्ण शब्द का पहली बार नामुलेख किया गया है वर्ण शब्द पहली बार हमको कहां दिखता है रिगवेद में अ रिगवेद में सबसे पहले हमें वर्ण शब्द मिलता है वर्ण का मतलब रंग से भी लिया जाता था और वर्ण का मतलब व्यवसाय से भी लिया जाता था जैसे आप देखते हो कि आरिये जो थे वो गोर वर्ण के माने जाते थे और जो गैर आरिये थे वो शाम यानि की शाम वर्ण के माने जाते थे तो वर्ण दो अर्थों में लिया जाता था वर्ण का प्रियोग रंग से भी और व्यवसायं से भी वर्ण शब्द का चो सर्व Compet STOPकिन है और प्रुष contr और पुरुष सुक्त में वर्ड का जिक्र हम को मिलता है ठीक है यह पुरुष सुक्त मूलता है किसका है अथर्ववेद सामवेद बता दो चुकी ऑंसर फिर भी बता दो अभी बताया है बहुत बढ़िया वेरी गुड पुरुष सुक्त किसका है रिगवेद का दस्वा मंडल पुरुशुसुक्त वण मेवस्था यदि आप लोगों से अब पूछे कि वण ववस्था कि सबसे पहले बात कहां पर की गई है रिगवेद में अथर्ववेद में सामवेद में मनुस्मृति में तो मनुस्मृत्य मत कर रहा ना, क्योंकि जादा तर बच्चों को याद रहता है कि मनुस्मृत्य में इस इस तरीके की बाते हैं, याद रखना रिक्वेध में पूरुशु सुक्त रिगवेद के दस्वे मंडल के पुरुशु सुक्त में पहली बार वर्ण में उसे ठीक है याद जैसे ये याद करना है अभी कौन सा वेद किस्ते संबंदित है अथर्ववेद, रिगवेद, यजूर्वेद, सामवेद, अंसर बता दो फटा पर ठीक है जी अथर्ववेद का हो जाएगा ये, अंसर बिल्कुल सिंपल सा है, रिगवेद का हो जाएगा ये, यजूर्वेद का हो जाएगा ये, और आपका सामवेद का हो जाएगा ये, बहुत बढ़िया, A, B, C, D, नहीं, अंसर बता वेरिगुड लिटी, चेरल, परिस्मिता ध्यान से बच्चे, सामवेद सबसे पहले आपको याद रखना है, सामवेद संबंदित है, संगीद, दूसरी बात, रिगवेद आपको याद रखना है, इश्वर की महीमा, स्तूतिया, तो रिगवेद किस से संबंदित है, इश्वर की महीमा से संबंदित है, अथर्वेद आपको याद रखना प्लस यजुर्वेद यग्य करमकांड बलीदान ये सब आपको कहा मिलेगा यजुर्वेद दुबारा सुनो रिगवेद में हमको इश्वर की महिमा दिखेगी ठीक है जी अथर्ववेद में हमको क्या अथर्ववेद ओश्धियों से संबंधित जो भी विधी विधान है वो दिखेगा सामवेद संगीत से संबंधित है और आपका यजुर्ववेद बलीदान करमकांड यग्यादि से संबंधित है अंसर क्या हो जाएगा अभी आएगा रुद्रांशी वो भी कोशिन आएगा उसको मैं लिंक से याद कराऊँगी कहीं बच्चे ना अभी आएगा तो मैं बताते हूँ जैसे यह आ गया रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद, अथर्ववेद अब बताएए अंसर क्या होगा अंसर तो इसका एक से ही निकल जाएगा लेकिन फिर भी अंसर बताएए एका हो जाएगा ठीक है जी बताओ फटापट एका हो जाएगा ये और वी का हो जाएगा आपका मालोण A का ये हो गया, C का हो जाएगा, ये बहुत ईजिली अंसर निकल गया है, कोई बात नी, अब सुन लो एक बात यहां से, देखो, हमें पता है, रिगवेद क्या है, ईश्वर की महीमा है, स्त्रोथ है, स्तूतिया है, प्रार्थनाय है, यानि एक रिगवेद का क्या हो जाएगा स्त्रोथ और प्रार्थन आए, उसके बाद हमें सोचना ही नहीं है, सामवेद किसे संबंदित है, संगीत में स्त्रोथ है सामवेद में, हम कंफ्यूज हो सकते हैं यहां पे, स्त्रोथ और करमकांड, तंत्र मंत्र और वशीकरण, याद रखना मैंने अभी बताया, यग्य, करम कांड, बलीदान, यह सब किसमें आएंगे, यह सब आएंगे यजूर वेद में, तंत्र मंत्र और वशीकरण आएगा अथर्व वेद में, अब इसको याद कैसे रखेंगे, अथर्व वेद हम पढ़ते हैं ना, ओशदियों से संबंदित है, ओशदियां, आज भी आप ग्र ना, तंत्र मंत्र के माध्यम से भी इलाज की जो प्रचलन है वो भारत में रहा है, आज भी आप कहीं जगे देखते होंगे, कहीं जगे है ना कि कोई बिमारी है तो ये आप कर लो, बिमारी ठीक हो जाएगी, तो ओशदियों से संबंदित, या तंत्र मंत्र और वशीकरण जो है, ये सब आपका अथर्व वेद में है, आज देखियोगी ना, वशीकरण करें, बाबरे बाबा, डर लगता है, ऐसी ऐसी आज देखके, बड़ा मतलब भयानर दर लगता है, कि सच में ऐसी चीज होती होंगी, एनिवे, याद रहेगा आप, रिग वेद, स्त्रोत और प्राथनाय, यजुर वेद आपका करम कांडो से संबंदित है, यग से संबंदित है, बलिदान विधी से संबंदित है, साम वेद आपका संगीत से संबंदित है, और अथर्व वेद आपका ओशदियों से संबंदित है, तंत्र मंत्र से संबंदित है, वशीकरण से संबंद क्या हो गया? ठीक है, अंसर क्या हो जाएगा, इसका देख लेना जो भी अंसर है मैं बता जाएगा हूँ ये बताओ भई, निम ये बताओ, निम न लिखी चार वेदों में से किस एक वेद में जादूई, माया और वशी करण का वर्णन है बदाओ पटा पटा अभी बता किया ठीओ रिगवेद ये जुरवेद अथरवेद सामेर A, B, C, D मानती तो मैं भी नहीं हूँ लेकिन आप देखते लिए ना अकबारों में पती को वश में कैसे करें उसमें बड़े अलग-अलग फॉमूले होते हैं ना चादी के लिए घरवालों को कैसे मनाएं पती को वश में कैसे करें ठीक है और भी कई तरीके के आप अखबारों की छोटी-छोटी कटिंग मिलेंगी आपको वशी करण, जादू टोना यह किस वेद में है, याद रखना यह सब कहां पे है, अथर्व वेद में याद रखेगा, अथर्व वेद में कुछ नहीं होता, अच्छा काम करो ठीक है, खुद भी खुश रहो सामने वाले को भी भसने तो अब सारा दिन दिमाग खाओगे तो कहां से खुश रख पाओगे चलो, ध्यान रखना जादू इमाया और वशीकरन का संबंध किस्ते है, अथर्व वेद से यह कोन है, एटू मोटिवेशन ममता कहा रही है, अब बोई होता है वई, वशीकरन बिल्कुल सही बात है, इस तरीके के एडवर्टाइजमेंट आपको बहुत देखने को मिलेंगे इन चीजों पर ध्यान नहीं रखना है, पढ़ाई पर ध्यान तो कुछ नहीं होता है, बरबाद होते हैं इनके चक्करों में चलो, यह बताओ वह रिगवेद क्या है स्त्रोतों का संकलन है, कथाओं का संकलन है, युद का संकलन है, शब्दों का संकलन है, मैं बता चुकी हूँ, अभी फटापट बताओ बताओ फटापट बहुत बढ़िया याद रखेगा रिगवेद क्या है, स्त्रोतों का संकलन है, मैं आपको बता चुकी हूँ, एक हजार अठाई स्तीधा पूछता है कई बार कितने सुक्त है रिगवेद में तो याद रखेगा एक हजार अठाई सुक्त है और रिचाएं लगभग 10,552 के आसपास ये याद रखने की उतनी जरूरत नहीं है लेकिन सुक्त याद रख लेना कि भई सुक्त कितने है ठीक है ये कई बार पूछता है ये बताओ भई इस तरीके का कोशन कभी आ जाए कि भई कोन से वेद के ब्रहमन कोन कोन से है ठीक है तो रिगवेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजूर्वेद, अंसर बता दो फटा बाकी सब ब्रहमन याद करने की जुरूरत नहीं है चार-पांच याद करने है अगर कोशन बनेगा तो इन ही में से बन जाएगा फिर फालतु में दिमाग को मतलब हुआ न है तकलीफ देने का कोई फायदा नहीं है अंसर बताओ बहुत बढ़िया अंजली, राज, इम्तिय प्रियांशी, सुनील, विजय, बहुत बढ़िया शब्बू, वसीम, संस्कृति, पूजा, प्रिती, लिटी, माही, रानी, निशी, बहुत बढ़िया अंसर हो जाएगा C, सिर्फ इतने ही याद रखने है बस किसका कौन सा ब्रहमन है, याद रखना रिगवेद का है एत्रे रिगवेद का है एत्रे, याद रखना, सामवेद का है आपका पंचवीश, इसको कैसे याद रखोगे, पांच लोग बैठके गाना गा रहे हैं, मतलब संगीत, भाई अकेला आदमी गाना गाए कोई सुनने वाला नहीं है, तो गाना गाने का कोई फायदा होगा, यार यह बस मैं इसलिए बोलती हूँ, यह बच्चों वाले जो ट्रिक्स हैं आपको एक्जैम होल में कहीं बार बड़े काम आते हैं, यह पंचवीश किस का था भाई, रिगवेद का था कि सामवेद का था, हमें पता है सामवेद संगीत से संबंदित है, आप अकेले गाना गाओ, अथर्व वेद का है गोपत, और यजुर वेद का है शत्पत, यह चारों याद रखने न, रिगवेद का एत्रे, सामवेद का पंचवीश, अथर्व वेद का आपका गोपत, और यजुर वेद का आपका शत्पत, ठीक है, याद रखेगा, आंसर हो जाएगा C, निम्न कितमे से कौन सा ब्रह्मन ग्रंथ रिगवेद से संबंदित है बताओ फटाफट रिगवेद का कौन सा है अभी पता के ट्यू एत्रेय गोपत शत्पत तैत्रीय ए ए बी सी डी ताल सिता बिलकुल सही बात है याद रखेगा रिगवेद का है अत्रेय बस ये पांच याद रख ले ना जिसे गोपत अभी मैंने बताया किसका है अथर्व वेद का है गोपत यजूर वेद का है आपका शत्पत अत्रेय किसका है रिगवेद का और पंचवीश किसका है आपक इससे गौपत किस ते सम्बंदित है अभी बता के भप फेज़ू। चर्फ इतने याद करने हैं। बस पांच याद कर लो अगर परिक्षा में आना होगा तो आ जाएगा और यदि फिर दूसरा आया तो फिर वो maximum लोगों से नहीं होगा इस बात को ध्यान रखना कितना रटेंगे जैसे यह बहुत इंपोर्टेंट है बही बताओ फटाफट रिगवेद का कौन सा मंडल पूर्टे सोम को समर्पित है तो साथवा, आठवा, नोवा, दसवा पटापट बताओ भोट अच्छा कुश्य नहीं कौन सा मंडल है रिगवेद का जो पूरी तरीके से सोम को समर्पित है बहुत बढ़िया अंचली, सनी, वसीम, ओफिसर, महेंद्र, अजय इम्तियास, स्वाती, बहुती बढ़िया बच्चे याद रखना नोवा मंडल रिगवेद का नोवा मंडल पूरी तरीके से सोम को समर्पित है दसवा मंडल आपको पता है ना पूरुश सुक्त हमने अभी पढ़ा था जिसमें वन विवस्ता ये सारी चीज़े तो नोवा मंडल रिगवेद का पूर्ण तरीके से सोम को समर्पित है अब जैसे ये बताओ यग्य संबंधी जो विधी विधान है इनका पता कहां से लगता है हमको रिगवेद से, सामवेद से, ब्रहमन गरंथों से या जुरवेद से पटापट बताओ अंसर, करवाज की हो यग्य संबंधी जो विधी विधान है, करम कांड है, बलिदान विधिया है इनका पता हमको कहां से लगता है, A, B, C, D बहुत ही बड़िया यग्य संबंधी जो विधी विधान है उनका पता हमको लगता है यजुर्वेद के याद आया रिगवेद मतलब इश्वर की स्तूतिया, सामवेद मतलब संगीत, अथर्ववेद मतलब ओशधिया, जादू टोना, वशी करण, जादू इमाया ये सब अथ जाएगा, बहुत बढ़िया, जैसे निम्न लिखित में से किसका संकलन रिगवेद पे अधारित है, बताओ ये जुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, उप्रोक्त में से कोई नहीं, किसका संकलन रिगवेद पे अधारित है, कोई बात नी मैं बता देती हूँ, याद र यह बताओ भई भारत की किस स्थल की खुदाई से लोह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमान मिले हैं बहुत इंपोर्टन कोशिन है लोहे के प्राचीनतम प्रमान कहां से मिले हैं तक्षिला, अंतरजी खेडा, कोशांबी, हस्तिनापूर, ABCD, भोती बढ़िया, राना, शगुन, विशाली, इम्तियाज, अच्छा बच्चा, महेंद्र, गोरव, आर्ती, जैक, बहुत बढ़िया, बुल-बुल, बुल-बुल नहीं, बाबुलाल, याद रखना, अंतरजी ख अंतरजी खेडा, यहाँ पे लोहे की भटिया मिली है, यह दिखता है कि यहाँ पे लोहे को गलाने का काम किया जाता होगा, तो याद रखेगा लोह धातू के प्रचलंग के प्राचीमतम प्रमाण मिलते हैं, अंतरजी खेडा से, यह बताएए उपनिशदे हैं, किस पे अधारित हैं, सबको पता होना चाहिए, दर्शन पे अधारित हैं, यग्य कोनी मानेंगे उपनिशद, ठीक है, वेरी गुड, याद रखेगा उपनिशद किस पे अधारित हैं, तो दर्शन पे अधारित हैं उपनिशद, जैसे वैदिक साहिते में मोक्ष की चर्चा कहां मिलती है मोक्ष की चर्चा कहां मिलेगी रिगवेद में ब्रामन में परवर्ति सहीताओं में उपनिशदों में मोक्ष की चर्चा पहली बार कहां मिलती है वेदों में मिल जाती है क्या मोक्ष की चर्चा बताओ फटापट very good याद रखेगा मोक्ष की चर्चा मिलती है कहाँ पे उपनिशदों में यानि उपनिशद दर्शन पे आधारिथ है और मोक्ष की चर्चा मिलती है उपनिशदों में जैसे एक कोशन बनता है यह बहुत important कोशन है अध्यातम ज्यान के विशे में नची केता और यम का समवाद है ये जो नची केता और यम का समवाद है ये कौन से उपनिशद में मिलता है वृद्दा रण्यक छांदोग्या कठो उपनिशद केन उपनिशद कौन से उपनिशद में यम और नची केता समवाद मिलता है यम कहते है नची केता से वही जो आपक गीता का उपदेश है ना, same to same बात, very good, कठोप निशद याद रख लेना, ठीक है, कठोप निशद में यम और simple सा दे देगा, आपको statement दे देगा, यम और नची केता का जो समवाध है, वो विर्धारण्यक उपनिशद में है, तो गलत हो जाएगा, ये fact पता होना चाहिए, कि यम और नची केता का जो समवाध है, वो कठोप निशद में हमको मिलता है, कठोप निशद, ठीक है, जैसे नची केता आख्यान काउलेख कहा है, तो बताओ फटाफट, answer same होगा, यानि कठोप निशद, कठोप निशद, उपनिशद काल के राजा, अश्वपती कहां के तो अश्वपती थे केक केक, ये बताओ भी, करम बताओ, पहले क्या आया, फिर क्या आया, options आपके सामने हैं, देख लो, बहुत ही simple सा है, करम बताओ, सबसे पहले क्या आया, फिर क्या आया, फिर क्या आया, पुराना ही अंसर चल रहा है, बहुत बढ़िया, यहां पे प्रीती दूबे, वेरी गुड बच्चे, अंजली, रिशू, कैसे गलत कर दिया हो, तक है पिछला question कर रहे होंगे, लिट्टी, एस्पी, श्वेता, और कोई जैक, केजी एफ, प्रियंका, केरल, बहुत बढ़ि अंसर क्या हो जाएगा, अंसर हो जाएगा, ए, सबसे पहले वैदिक सहीताय आई, मतलब वैदिक, आपको सारे वेद दिखेंगे सबसे पहले, रिगवेद, यजूर वेद, साम वेद, धर्वेद, उसके बाद आपको ब्रहमन दिखेंगे, इन वेदों के एक एक ब्रहमन है, अभी मैंने 5-6 के नामियाद करवाए हैं आपको उसके बाद अरण्यक और सबसे बाद में आए उपनिशद और उपनिशद किस पे आधारित है दर्शन पे आधारित है मोक्ष की चर्चा कहां की गई है उपनिशदों में की गई तो सबसे पहले वैदिक सहिताएं आएंगे उसके बाद ब्रहम मनाएंगे उसके बाद अरण्यक आएंगे उसके बाद उतनिशद आएंगे ए हो जाएगा जिसे आरंबिक वैदिक सहित्य में जो आरंबिक वैदिक सहित्य है उसमें सरवाधिक वरणित नदी कौन सी है अंसर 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 वो इतनी बार अंसर देते हैं कि बार बार दिखता है उनका नाव ठीक है बहुत बढ़िया याद रखेगा सिंधू तन्मीर कि लीटू याद रखेगा अंसर हो जाएगा सिंधू आरंबिक वैदिक सहीत्या में सर्वाधिक वर्नित नदी है सिंधू सिंधू चिनाव और जेलम, अंसर बताओ फटापड, A, B, C, D, अंसर 125 का, फटापड, बहुत बढ़िया, याद रखिएगा, अस्किनी चिनाव नदी के तोर पे पहचानी जाती है, अस्किनी, याद रखना, यहाँ से कोशन बनता है, जैसे अभी एक मैं कराऊंगी, जैसे बहुत बढ़िया, अंसर क्या होगा, हमें पता है, यार, कुम्भा और कुरुमू, यह दोनो कहा की नदीयाँ है, यह अफगानिस्तान की नदीयाँ है, इनका जिक्र हमको दिखता है किसमें रिगवेद में, कुभा, कुरुमो, इनका जिक्र मिलता है रिगवेद में और यह अफगानिस्तान की नदी है, तो यहां से क्या पता लगता है कि रिगवेद के जो आरियों का जो संबंद है वो अफगानिस्तान तक से रहा होगा, याद रखेगा कुभरा कुम्मु ठीक है जयते वैदिक काल की नदी जो कुमभा है ये कहां इसका स्थान कहां निर्धारित होना चाहिए बहुत इसी है आप सबको पता है अफगानिस्तान में तुर्किस्तान में कश्मीर में पंजाब में तो कुमभा का जो स्थान है वो कहां पर हो चल यार रखेगा अफगानिस ठीक है यह बताओ वई कुंभा पुरुषणी सदानीरा शुतुद्री यह किस किस आधुनिक नाम कौन से यहां से कोशिन बनता है दोस्तों अंसर बताओ फटा-फट एका हो जाएगा एक से निकल जाएगा ठीक है ठीक है जी सदानीरा का हो यह अंसर बहुत इजी है वैदिक काल में क्या नाम था इनका और वर्तमान में क्या नाम है यह कोशिन कभी भी बन सकता है जैसे अभी अभी तक हमने कुभा और कुरुमू देखा कि भई अफगानिस्तान की नदियां है रिगवेद में जिक्र है यानि आरियों का अफगानि पुरुषणी याद रखेगा पुरुषणी का हो जाएगा रावी सदा नीरा गंडग और आपका शुतुद्री हो जाएगा सब्गूज याद कर लिजेगा बहुत जरूरी है जो बच्चे PCS दे रहे हैं बिलकुल तीन चार चीज़े याद कर लिए और बहुत इजी है कु निम्न लिखित में से कौन सी विदेत्तर काल में प्रचलित थी विदेत्तर काल में क्या प्रचलित था धर्मर्थ काम्मोक्ष ब्रामन चत्रिया वैशे शूत्र भ्रमचरिया ग्रहस्त वानपरस्त सन्यास ओप्शन्स आपके सामने हैं आइस का कोशन है तिम्पल सा पूछ लेगा उर्ट सबको पता है बहुत बढ़िया संतोश और कोई अंजली निशा को नई बचे मैं विदोत्तर काल की बात कर लेँ बचे याद रखेगा विदोत्तर काल में क्या बह भाई जीवन की जो अवस्था है इसको माना गया सो साल का और इसको चार भावों में डिवाइड किया गया चार भावों में डिवाइड किया गया पच्चिस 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 यानि पहले पच्चिस साल भ्रह्मचरिय के हैं उसके बाद आपके ग्रहस आश्रम के हैं ठीक है उसके बाद आप चले जाओ जंगल में, वानप्रस्थ अश्रम के है उसके बाद आप चले जाओ सन्यास्त के अवस्था वेदोत्तरकाल में ये चार अवस्थाइं तै की गई मानव के जीवन ली याद रखेगा वेदोत्तरकाल की बात हो रही है भ्रह्मचरिय गहस्त अश्रम वानप्रस्थ आश्रम और सन्यास आश्रम याद रखेगा आश्रम व्यवस्था बोलते हैं इसको तो आश्रम व्यवस्था की शुरुआत बेसिकली हमें वेदोत्तर काल में दिखती है ठीक है और कौन-कौन से आश्रम है आपको पता लग जाए ठीक है लग गया है बेसिकली एक केंद्रिय विचार को चित्रित करते हैं आइस 2011 का कोशन है धर्म व्यक्ति के दाइत्वों और स्व्यम तथा दूसरों के प्रती व्यक्ति गत कर्तव्यों की संकल्पना है और रित्म मूलभूत नैतिक विधान है जो सृष्टी और उसमें अंतर नहित सारे तत्मों के क्रिया कलापों को संचालित करते हैं अंसर क्या होगा अंजली, वसीम, जैक, मम्ता विक्की गलत हो गया बच्चे संस्कृति, इम्तियाज, पूजा केजी एफ, अपर्ना, भोट बढ़िया राज, आनंद, पूनम याद रखना दोनों सही है बिल्कुल सिंपल सा कोशन है कि धर्म क्या है तो धर्म व्यक्ति के करतव्य स्वयम तथा दूसरों के प्रती व्यक्तिकत करतव्यों की संकल्पना है धर्म यही है और रित, बेसिकली नैतिक व्यवस्ता से जुड़े हुए है दोस्तो वैदिक काल में वरुन को रित का देवता माना जाता था याद रखना, पूछ ले न अपसे की नैतिकता का देवता किसे माना जाता था तो वरुन को वरुन को रितस्य गोपा भी कहा गया है क्या कहा गया है रितस्यitaire गोपा यानि रित का देवता यानि नैतिक सन्चालन एक सरीके से करते थे तो रित मूलत नैतिक विधान है जो सृष्टी और उस में अंत्रनिह सारे तत्वों के क्रिया कलापूं की यानि रित के अब서도 नैतिक तसे जुड़ी हुए है धरम यह हो अश्रणा क्या है करन क्या हो गया है- अंसर अंसर याद रखेगा प्राकृतिक नियमों यानि नैतिक नियमों प्राकृतिक नियमों से जुड़ी हुई है रित की अवधारना से जुड़ी हुई है, एक और question कर दो, आज वैसे तो मैं बहुत लमबी 3 गन्टे की क्लास सोच के आय थी, लेकिन 15 गन्टे के असपास में ही आज हम अपनी क्लास खतम, 15 गन्टे से उपर ही हो गया हुआ, 2 गन्टे के असपास होने वाले है, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से उनका पुरोहित किसे माना जाता था अगनी को विरिस्पती को धोस इंडर सभी देवताओं का पुरोहित किसे माना गया है महुत बढ़िया याद रखेगा विरिस्पती यहां तक एक बार रिवाइद करा दू आपका ताकि जितना हमने पढ़ा है वो आपको अलग से देखने की ज़रूत ना पढ़े सिर्फ पटाफट मेरे साथ जुड़िए आर्ये शब्द त्रेष्ट वन्ष उत्तम कुलीन सब्भे पता है आपको सबसे पुराना वेद है रिगवेद त्राई माना जाता है रिगवेद साम्वेद और यजुरू वेद को त्राई बोला जाता है सीधा पूर सकता है वन शब् जिकर आपको कहां मिलेगा रिग वेद के पुरुष सुक्त में मिलेगा दस्वे मंडल पुरुष सुक्त रिग वेद आपको वन व्यवस्था मिलेगी नोवा मंडल में आपको सोम से संबंधित प्राभधान मिलेंगे बता चुकी हूँ अथर्व वेद ओशदियों से संबंदित है, सामवेद संगीट से संबंदित है, रिगवेद ईश्वर की महीमा और यजुर्वेद आपका करम, कांड, यग, बलिदान, ये सब यजुर्वेद में आ जाएगे और जो अथर्ववेद है यह आपका ओशधिया, आपका तंत्र मंत्र, आपका जादू तोना, आपका नहीं मतलब कहने में आता है, यह सब अथर्ववेद में आ जाएगा, यह सब आपको पता है, तो जादू इमाया वशीकरण से कौन संबंदित है, अथर्ववेद है, रिग कुछ ब्राह्मन हम देख चुके हैं कि भई रिगवेद का एत्रे है, सामवेद का पंचवीश है, अथर्ववेद का गोपत है और यजुर्ववेद का शत्पत है, बस इतना याद कर लेना, that's it, ठीक है जैसे रिगवेद का एत्रे है, गोपत का अथर्ववेद है, सोम कौन से में है, कौन से मंदल में सोम है, तो नोवे मंदल में सोम है, जैसे हमने वन व्यवस्था देखा, दस्वे मंदल के पुरुष सुक्त में व्यवस्था है, तो नोवे मंदल में सोम है, यग के सम्मंदी विधी विधानों का पता कहां से चलता है, तो यग, करम, कांड, बलिद पूछता है दोस्तों याद रखना याची केता और यम समवाद कठो अपनिशद में है अश्वपती केके थे यह हमने देखा भई पहले वैदिक वेद आएंगे फिर आपके ब्रहमन आएंगे फिर अरण्यक आएंगे और सबसे लास्ट में आएंगे आपके उपनिशद सरवा कुम्भा का स्थान कहां पर निर्धारित होना चाहिए तो अफगानिस्तान में कौन सी नदी तो कुम्भा, काबुल, पुरुशुनी, रावी, सदा, नीरा, गंडक और शुतुद्री आपकी सतलुज विदोत्तर काल में कौन सी संकल्पना तो आश्रम व्यवस्ता, ब्रह्मचरिय, ग्रहस्त, वानप्रस्त, सन्यास ये धर्म और रित को मैं समझा चुकी हूँ, रित के देवता किसे माना जाता था, याद रखेगा, रित के देवता माना जाता था, वरुन को वरुन को कहा जाता था, रितस्य गोपा, याद रखेगा, रितस्य गोपा, वरुन को, ठीक है, इसके अलावा पुरोहित, सभी देवताओं का पुरोहित माना जाता था, व्रिष्पति को तो मुझे एक बार पटाफट ये बता दो, सिंधू सभीता और जितना वैदिकाल हमने पड़ा है, ये सब समझ में आया, याद हुआ, पटाफट बता दो, क्लास अच्छी लगी आप लोगों को, और थैंक्यू सो मच गाइस, हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, साथ में मिलके बस आप लोग महनत कीजिए, और साथ ही, ये PDF आपको कहाँ पे मिलेगा, ये PDF आपको मिल जाएगा, कहाँ पे, आज शाम की क्लास नहीं होगी, शाम की क्लास की जगे, मैंने एक छोटा सा 10 मिनिट का प्रीमियर रिकोर्ड किया है, सबसे महतोपूर्ण, जो इस बार PT दे रह देखना, साड़े चार बजे वाली आज क्लास नहीं होगी, साड़े चार बजे वो प्रीमियर आएगा, 10 मिनिट का प्रीमियर है, साथ कौन-कौन सी किताबे हैं, जो हमें पढ़नी ही, पढ़नी है, आई-एस की तैयारी की दुरान, तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर शेर कीजिए, अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है, मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है, कमेंट कीजिए, आपके कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं महनत के लिए, सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करवाईए, आज साड़े चार ब क्या क्या प्रभाव होंगे, कैसे हटेगा, तो सारी चीजे मैंने 356 की डील की है, रात जो अपनी क्लास आएगी 10 बजे के प्रीमियर में, कल साड़े 10 बजे का मैं आप लोगों को टेलिग्राम पे मेंशन कर दूँगी दोस्तों, ये हमारा टेलिग्राम ग्रूप है, ललीत स्पेस से भी आप जूट सकते हैं, नहीं, कल नहीं होगा, अभी जो हमारा एंशेंट चलेगा न, एंशेंट और मोडन को मैं मिला के चलाओंगी, ये एंशेंट अगर मेरे को मेराथन लेने भी होंगे, तो हम इसी टाइम पे, मतलब साड़े 4 बजे वाली क्लास में लेंगे जिसमें मैं आर्टिकल 34 तक बिल्कुल कमप्रीट करवा चुकी हूँ, तो दोस्तों स्वस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और इस बार फोर देना है, इस बार एकदम च्छा जाना है, कहते हैं कि बहुत कम दिन बचे हैं, लगन से पॉजिटिव हुआ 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 रहाँ.